उस्तकाल एक कृष्ण देवत्व के सर्वोच व्यक्तित्वर अध्याई 87 व्यक्तिकृत वेदों द्वारा प्रार्थनाय राजा परीक्षित ने शुपदेग गोस्वामी से पालोकिक विशय को समझने में एक बहुती महत्वपून विशय के बारे में पूछ ताच की। वैदिक ज्यान कैसे पराकाष्ठा तक पहुँच सकता है? किसी विशय वस्तू के वर्नन के लिए उसके उद्गम के सोत, उसके गुनों और उसकी गतिविधियों का वर्नन करना आवश्यक हो जाता है. ऐसा वर्नन भहतिक मन से विचार करने और भहतिक शब्दों को स्पंदित करने से ही संभव हो सकता है. ब्रहम या परमसत्य में कोई भहतिक गुन नहीं है, लेकिन हमारी बोलने की शक्ती भहतिक गुनों से परे नहीं जाती है. फिर आपके शब्दों से ब्रहम परमसत्य का वर्नन कैसे किया जा सकता है? मैं यह नहीं देखता कि भहतिक ध्वनी की ऐ इसी अभिव्यक्तियों से उतकर्ष को कैसे समझा जा सकता है। इसी अभिव्यक्तियों से उतकर्ष को कैसे समझा जा सकता है। स्वान श्विस्तार को विश्वनु तत्व कहा जाता है, जबकि विभिन श्विस्तार को जीव तत्व कहा जाता है। बधा आत्माओं को आम तोर पर इंद्रियत्रिप्ति के लिए भौतिक संसार की गतिविधियों में लगाया जाता है। इसलिए, जैसा कि भगवत गीता में कहा गया है, उन लोगों को विणियमित करने के लिए जो विभिन प्रकार की इंद्रियत्रिप्ति में अत्यदिक आ सक्त हैं, कभी कभी देवताओं की पूजा की सिफारिश की जाती है। उदाहरन के लिए, मास खाने के अत्यदिक आदी व्यक्तियों के लिए, वैदिक निशेधाग्या अनुशनसा करती है कि देवी काली के रूप की पूजा करने और कर्म कांडनियम के तहत एक बकरी कोई अन्य जानवर नहीं की बली देने के बाद, उपासकों को मास खाने की अनुमती दी जा सकती है. यह विचार किसी को मास खाने के लिए प्रोथसाहित करने के लिए नहीं है बलकि कुछ प्रतिबंधित शर्तों के तहत मास खाने पर जोर देने वाले व्यक्ति को इसे खाने की अनुमती देने के लिए है. इसलिए, देवताओं की पूजा परम सत् व्यक्ति धीरे धीरे भगवान के परम व्यक्तित्व को अप्रत्यक्ष रूप से स्वीकार करने लगता है। व्यक्ति अप्रत्यक्ष रूप से स्वीक्ति धीरे भगवान के पूरे निर्मान पर डाली जाती हैं। शुकदेव गोश्वामी ने उत्थर दिया कि निर्मान की बहुत इक स्थितियों से मुप्ती की अनुमती देने के लिए दूसरे शबdenों में व्यक्ती इंद्रियतृति और एक शरीर से दूसरे शरीर में जाने या मुप्ती के मामले में इंद्रियों, मं और जीवित शक्ति क उप्योग कर सकता है। वैदिक आदेश केवल बधर आत्माओं को नियामक सिध्धानतों के तहट इंद्रियत्रिप्ती का अफसर देने के लिए हैं और इस तरह उन्हें जीवन की उच्छ स्थितियों में पदोननती का अफसर देने के लिए भी हैं। अंतता यदि चेतना हो जाती हैं तब बध्ध जीव मुक्त हो जाता है। अन्यथा यदि इंद्रियों और मन को नियंत्रित करने के लिए बुद्धी का ठीक से उपयोग नहीं किया जाता है तो बधर आत्मा केवल इंद्रियत्रिप्ती के लिए एक प्रकार के शरीर से दूसरे शरीर में देहान तरन करती रहती है। शुकदेव गोस्वामी के उत्तर में स्पष्ट रूप से कहा गया एक अन्यबिंदु यह है कि यह व्यक्तिगत जीव का मन, इंद्रिया और बुद्धी है जिसे भगवान ने बनाया है। यह नहीं कहा गया है कि जीवों को स्वयम कभी बनाया गया था जिस प्रकार सूर्य की किरनों के चमकते कन हमेशा सूर्य के साथ रहते हैं, वैसे ही जीव भगवान के परम व्यक्तित्व के अंश के रूप में अनंतकाल तक मौझूद रहते हैं। लेकिन जिस तरह सूर्य की किरने कभी-कभी एक बादल से धग जाती हैं, जो सूर्य जाता है, उसी तरह बधर आत्माएं, हालांकि परम भगवान के अंश के रूप में शाश्वत रूप से विद्यमान हैं, कभी-कभी जीवन की भौतिक अवधारना के बादल के भीतर डाल दी जाती हैं। अग्यान का अंधेरा, पूरी वैदिक प्रक्रिया उस अंधकार में स्थिती को कम करने के लिए है। अंततः, जब बध्ध जीव की इंद्रिया और मन पूरी तरह से शुधर हो जाते हैं, तो वो अपनी मूल स्थिती में आ जाता है, जिसे क्रिशन भावनामरित कहा जाता है, और यही मुक्ती है। वेदान्त सूत्र में, पहला सूत्र या परमसत्य के बारे में प्रश्न करता है। अथा तो ब्रहम जिग्यासा, परमसत्य की प्रकृति क्या है? अगला सूत्र उत्तर देता है कि परमसत्य की प्रकृति यह है कि वहर चीज का मूल है। जीवन की इस भौतिक स्थिती में भी हम जो कुछ भी अनुभव करते हैं, वह केबल उन्ही से उत्पन होता है। परमसत्य ने मन, इंद्रियों और बुद्धी को बनाया। इसका अर्थ है कि परमसत्य मन, बुद्धी और इंद्रियों से रहित नहीं है। दूसरे शब्दों में वह व्यक्तिक नहीं है। स्विजित शब्द का ही अर्थ है कि उनके पास पालोकिक बुद्धी है उदाहरन के लिए जब एक पिता एक बच्चे को जन्द देता है तो बच्चे को होश होता है क्योंकि पिता के पास भी होश होता है बच्चा हाथ पैर के साथ पैदा होता है क्योंकि पिता के भी हाथ पैर होते हैं कभी कभी कहा जाता है कि मनुश्य को विशेष्टा को एक व्यक्ति के रूप में समझ सकता है। ये अगनी अंतिम लक्ष है। इसी तरह जीवन की स्थूल भोतिक अवस्था में अग्यानता का गुन बहुत प्रमुख है। विक्रित चेतना से आच्छा दित होने के कारण ही इंड्रिया और मन भोतिक गतिविधियों में लगे हुए है। जब ये विक्रित चेतना धीरे-धीरे कृष्ण भावनामृत में परिवर्तित हो जाती है तब मुक्ति का मार्ग खुल जाता है। तो ऐसा नहीं है कि व्यक्ति इंड्रियों और मन के द्वारा परमसत्य तक पहुंचने में असमर्थ है। बलकि निशकर्ष यह है कि सिंदूशन की स्थूल अवस्था में इंड्रिया, मन और बुद्धी परमसत्य की प्रकृति की सराहना नहीं कर सकते हैं, लेकिन शुधा होने पर इंड्रिया, मन और बुद्धी समझ सकते हैं कि परमसत्य क्या है। शुद्ध करने की प्रक्रिया को भक्ती सेवा या क्रिशन भावनामृत कहा जाता है भगवद गीता में यह स्पष्ट रूप से कहा गया है कि वैदिक ज्यान का उद्देश्य क्रिशन को समझना है और क्रिशन को भगती सेवा द्वारा समझा जाता है जो समर्पन की प्रक्रिया से शुरू होता है जैसा कि भगवद गीता में कहा गया है व्यक्ति को हमेशा कृष्ण के बारे में सोचना चाहिए उसे हमेशा कृष्ण की प्रेम पूर्ण सेवा करनी चाहिए और उसे हमेशा कृष्ण की पूजा करनी चाहिए और उनके सामने जुकना चाहिए इस प्रक्रिया के द्वारा ही कोई बिना किसी संदेह के परमेश्वर के राज्य में प्रवेश कर सकता है जो व्यक्ति भक्ति सेवा की प्रक्रिया द्वारा सत्व गुन में प्रबुध होता है वह तमो गुन और रजो गुन से मुक्त हो जाता है राजा परीक्षित के प्रश्न का उत्तर देने में शुकदेव गुस्वामी ने आत्मान शब्द का प्रयोग किया जो ब्राहमन योग्यता के चरण को इंगित करता है जिसमें उपनिशद के रूप में ग्यात वैदिक साहित्य का अध्यान करने की अनुमती है उपनिशद विभिन प्रकार से परमेश्वर के दिव्य गुनों का वर्नन करते हैं परमसत्य सर्वोच भगवान को निर्गुन कहा जाता है इसका मतलब यह नहीं है कि उसमें कोई गुन नहीं है केवल इसलिए कि उनमें गुन हैं बध़ जीवों में गुन हो सकते हैं उपनिशदों के अध्यन का उद्देश अग्यान, रजोगुन और अच्छाई के भौतिक गुनों के विप्रीद परमसत्य के पलोकिक गुनों को समझना है कि जिस तरह से है वैदिक समझ का, सनक के नित्रित्व में चार कुमारों जैसे महान संतों ने वैदिक ज्यान के इन सिध्धानतों का पालन किया और धीरे धीरे निराकार समझ से सरवोच भगवान की व्यक्तिगत पूजा के मंच पर आ गए इसलिए यह सिफारिश की जाती है कि हमें महान व्यक्तिओं का अनुसरन करना चाहिए शुकदेव गोस्वामी भी महान व्यक्तिओं में से एक हैं और महाराज परीक्षित की पूछ ताच का उनका उत्तर अधिकृत है जो व्यक्ति ऐसे महान व्यक्तिओं के पद्चिहनों पर चलता है वहनिश्चित रूप से मुक्ति के मार पर बहुत आसानी से चलता है और अंत में वापस घर भगवत धाम को जाता है इस मानव जीवन को पूछ बनाने का यही तरीका है शुकदेव गोस्वामी ने परीक्षित महाराज से बात करना जारी रखा मेरे प्रियराजा उन्होंने कहा इस संबंध में मैं एक अच्छी कहानी सुनाता हूँ यह कहानी महत्वपून है क्योंकि यह भगवान के सर्वोच व्यक्तित्व नारायन के संबंध में है यह वर्नन नारायन रिशी और महान रिशी नारत के बीच की बातचीत है नारायन रिशी अभी भी बद्रीकाश्रम में निवास करते हैं और उन्हें नारायन के अफ्तार के रूप में स्वीकार किया जाता है बद्री का शम हिमालय पर्वत के सबसे उत्तरी भाग में स्थित है और हमेशा बर्फ से धका रहता है धार्मिक भारती अभी भी गर्मी के मौसम में इस जगह की यात्रा करने जाते हैं जब बर्फबारी बहुत गंभीर नहीं होती है एक बार जब नारद, महान भक्त और देवताओं के बीच तपस्वी, विभिन ग्रहों के बीच यात्रा कर रहे थे तो उनकी इच्छा तपस्वी नारायन से व्यक्तिगत रूप से बद्री का शम में मिलने और उन्हें सम्मान देने की थी देवत्व के इस महान रिशी अवतार, नारायन रिशी, भारत वर्ष के निवासियों को यह सिखाने के लिए स्रिष्टी के आरम से ही महान तपस्या और तपस्या कर रहे हैं कि भगवान के पास वापस जाने के उच्छतम पून ता चरण को कैसे प्राप्त किया जाए उनकी तपस्या और तपस्या मनुष्य के लिए अनुकर्णिय साधना है भगवान नारायन रिशी के अवतार कलाप ग्राम नामक गाव में कई भगतों के बीच बैठे थे बेशक ये उनके साथ बैठे साधारन रिशी नहीं थे और महान रिशी नारद भी वहाँ प्रकट हुए नारायन रिशी को अपना सम्मान देने के बाद नारद ने उनसे ठीक वही प्रश्न पूछा जो राजा परीक्षित ने शुगदेव गोस्वामी से पूछा था तब रिशी ने अपने पूर्ववर्तियों के पद्चिन्हों पर चलते हुए उत्तर दिया उन्होंने एक कहानी सुनाई की कैसे इसी प्रश्न पर जनलोक नामक ग्रह पर चर्चा की गई थी जो स्वर्गलोग ग्रहों जैसे की चंद्रमा और शुक्र के उपर है इस ग्रह पर महान संत और संत व्यक्ति रहते हैं और उन्होंने एक बार ब्रह्म की समझ और उसकी वास्तविक पहचान के बारे में एक ही बिंदू पर चर्चा की थी महान रिशी नारायन ने बोलना शुरू किया मेरे प्रिय नारद उन्होंने कहा मैं आपको एक कहानी सुनाता हूँ जो बहुत पहले हुई थी स्वर्गिय ग्रहों के निवासियों की एक बड़ी बैठक थी और लगभग सभी महत्वपूर्ण ब्रहमचारियों जैसे की चार कुमार्ट सानंदन, सनक, सनातन और सनत कुमार्ट ने भाग लिया उनकी चर्चा परमसत्य ब्रहम को समझने के विशय पर थी आप उस बैठक में उपस्थित नहीं थे क्योंकि आप श्वेतिद्वीब ग्वीब पर रहने वाले मेरे विस्तार अनिरुद को देखने गए थे इस बैठक में सभी महान संतों और ब्रहमचारियों ने बहुत विस्तार से उस बिंदू पर चर्चा की जिसके बारे में आपने मुझ से पूछा है और उनकी चर्चा बहुत दिलचस्प थी यह इतना नाजुक था कि वेद भी जटिल प्रशनों का उत्तर देने में असमर्थ थे नारायन रिशी ने नारत जी से कहा कि नारत जी ने जो प्रशन उठाया था उस पर जनलोग की उस बैठक में चर्चा की गई थी यह परंप्रा या शिश्य उत्तराधिकार के माध्यम से समझने का तरीका है महाराज परीक्षित ने शुकदेव गुस्वामी से पूछ ताच की और शुकदेव गुस्वामी ने इस मामले को नारत को भेजा जिन्होंने उसी तरह से नारायन रिशी से पूछताच की थी, जिन्होंने इस मामले को जनलोग ग्रह पर अभी भी उच्छ अधिकारियों के सामने रखा था, जहां महान कुमारों के बीच इस पर चर्चा की गई थी, सनातन, सनक, सानंदन और सनत कुमार. ये चार ब्रमचारी, कुमार, वेदों और अन्य शास्त्रों में मान्यता प्राप्त विद्वान हैं. तपस्या और तपस्या द्वारा समर्थित ग्यान की उनकी असीमित मात्रा, उनके उदाध्त, आदर्ष, चरित्र, द्वारा प्रदर्शित होती है. ये व्यवहार में पीच हुई चर्चा में उनमें से एक सानन्दन को बोलने के लिए चुना गया और दूसरे भाई उसे सुनने के लिए शोता बन गए। जब राजा प्रातर काल सोता है नियुक्त साधक उसके शयनकक्ष के चारों और आते हैं और उसकी वीरता पून गतिविधियों का गान करने लगते हैं और उसकी महिमा पून गतिविधियों को सुनकर राजा धीरे धीरे जाग जाता है। आप सभी बधर आत्माओं को माया के चंगुल से चुडाने में सक्षम हैं। हे प्रभू, हम दिल से प्रार्थना करते हैं कि आप क्रिपया ऐसा करें। सभी जीव, आपके अंश होने के नाते, स्वाभाविक रूप से हर्शित, शाश्वत और ज्यान से भरे हुए हैं, उनके पालोकिक गुनों को तीन भौतिक गुनों के बादलों ने ढख लिया है। बिना कोई भौतिक उर्जा के प्रभाव को पार नहीं कर सकता है। दरसल, हम साकार वैदिक ज्यान के रूप में हमेशा बधर आत्माओं को आपको समझने में मदद करके आपकी सेवा में लगे रहते हैं। वेदों की यह प्रार्थना व्यक्त करती है कि वेद बधध जीवों को कृष्ण को समझने में मदद करने के लिए हैं। सभी शुतियों या साकार वेदों ने बार-बार भगवान की महिमा गाते हुए जये। अपना प्रभुत्व स्थापित करना चाहता है तो वह तुरंद भौतिक उर्जा द्वारा कबजा कर लिया जाता है और उसकी इच्छा के अनुसार उसे 8400-000 विभिन प्रकार के शरीरों में से एक किस्म की पेशकशकी जाती है। एध्यपी भौतिक अस्तित्व के तीन गुना दुखों से गुजरते हुए ब्रह्मगरस जीव अपने आपको उन सभी का स्वामी मानता है जो वह सर्वेक्शन करता है। तीन गुना भौतिक गुनो द्वारा प्रस्तुत भौतिक उर्जा के जादू के तहर जीव इतना उल्जा हुआ है कि वह तब तक मुक्त होने में सक्षम नहीं है जब तक कि उस पर परम भगवान की कृपाना हो। परमात्मा के रूप में भीतर से निर्देश दे सकते हैं कि कैसे एक जीव धीरे-धीरे उनके पास आ सकता है। पहले मुझे दो और जो तप और तपस्या तुम करना चाहते हो उन्हें मेरे लिए करो। इस प्रकार कर्मी धीरे-धीरे क्रिशन भावनामरित विक्सित करने के लिए निर्देशित होते हैं। इसी तरह क्रिशन दार्शनिकों को निर्देश देते हैं कि वे ब्रह्मर और माया के बीच भेदभाव करके धीरे-धीरे उनके पास जाएं। जैसा कि क्रिशन भगवत गीता में कहते हैं, कई, कई जन्मों के बाद, बुद्धिमान दार्शनिक मेरे प्रती समर्पन करता है, योगियों को यह भी निर्देशित किया जाता है कि वे अपने ध्यान को हृदे के भीतर क्रिशन पर केंडरित करें और क्रिशन भावनामरित कि इस तरह की निरंतर प्रक्रिया से वे भी भौतिक उजा के चंगुल से मुक्त हो सकते हैं। हालां कि भक्त शुरू से ही प्रेम और स्नेह के साथ भक्ती सेवा में लगे हुए हैं और इसलिए भग्वान व्यक्तिगत रूप से उन्हें निर्देश देते हैं ताकि वे बिना किसी कठिनाई या विचलन के उनके पास पहुंच सकें। यह भग्वद गीता में कहा गया है केवल भग्वान की कृपा से ही जीव ब्रहमक, परमात्मा और भग्वान की सही स्थिती को समझ सकता है। साकार वेदों के कथन सपष्ट प्रमान देते हैं कि वैदिक साहित्य केवल कृष्ण को समझने के लिए प्रस्तुत किया गया है। भग्वद गीता पुष्टी करती है कि सभी वेदों के माध्यम से केवल कृष्ण को ही समझना है। क्रिशन हमेशा आनन्दित रहते हैं, या तो भौतिक दुनिया में या आध्यात्मिक दुनिया में, क्योंकि वे परम भोगता हैं, उनके लिए भौतिक और आध्यात्मिक में कोई भेद नहीं है। अक्तित्व प्रतियक जीव के हृदय में विद्यमान है, अपनी सर्वव्या पीता के कारण, वे न केवल जीवों के हृदयों में, बल्की परमानवों में भी प्रवेश करने में सक्षम हैं। अभाविक ज्यान के कारण, वे सभी को अपने नियंत्रन मेला सकता है। वैसे तो वे सबके मालिक हैं। वे कभी कभी गलोग की सतह पर प्रकट होता है, लेकिन वे एक साथ सभी पदार्थों के भीतर होता है। स्वयम को अनेक रूपों में विस्तारित करने की इच्छा से उन्होंने भौतिक उजा पर द्रिष्टी डाली और इस प्रकार असंखे जीव प्रकट हुए। सबकुछ उनकी उच्छ शक्ती द्वारा बनाया गया है और उनकी रचना में सबकुछ बिना किसी कमी के पूरी तरह से किया हुआ प्रतीत होता है। प्रित्वी के साथ ब्राहमन की इस उपमा को नियोजित करते हुए निर्विशिश्वादी विशेश रूप से वैदिक कथन सर्वम खल विदम ब्राहमा पर जोर देते हैं। ब्राहम में विलीन हो जाता है वे नहीं जानते की ब्राहमा क्या है। सभी कारणों का कारण। ब्राहम शब्द सबसे महान और हर चीज के अनुरक्षिक को इंगित करता है। निर्विशिश्वादी आकाश की महानता से आकरिष्ट होते हैं, लेकिन अपने अल्ब ज्यान कोश के कारण वेकरिशन की महानता से आकरशित नहीं होते। हालां कि हमारे व्यभारिक जीवन में हम किसी व्यक्ती की महानता से आकरशित होते हैं न कि किसी बड़े पहार की महानता से। इस प्रकार, ब्रह्म, शब्द वास्तव में केवल क्रिशन पर लागू होता है, इसलिए भगवद गीता में अर्जुन ने निशकर्ष निकाला की भगवान क्रिशन पर ब्रह्म हैं, या हर चीज के सरवोचो विश्रामस्थल हैं। क्रिशन अपने असीमित ग्यान, असीमित शक्तियों, असीमित शक्ती, असीमित प्रभाव, असीमित सुन्दर्ता और असीमित त्याग के कारण परम ब्रह्म हैं। उनकी बातचीत से लौकिक अभिव्यप्ति होती है, क्रिशन पर टिकी होती है और विघटन के बाद फिर से क्रिशन के शरीर में उनकी सूक्षम उर्जा के रूप में प्रवेश करती है। इस जूठे तर्क का उत्तर क्रिशन द्वारा भगवत गीता में दिया गया है, यद्यपी सब कुछ क्रिशन की उर्जा का रूपांतरन है, वे हर जगह मौझूद नहीं है। परिवर्तन क्रिशन से निकलते हैं, क्रिशन का व्यक्तित्व ज़रासा भी परिवर्तित नहीं हुआ है। इसलिए चुनकी कृष्ण सभी कारणों के कारण हैं, बुध्धिमान व्यक्तियों को उनके चरण कमलों की शरण लेनी चाहिए। कृष्ण हर किसी को केवल उनकी शरण में जाने की सलाह देते हैं, और यही वैदिक निर्देश का तरीका है। चुनकी कृष्ण सभी कारणों के कारण हैं, इसलिए सभी प्रकार के रिशियों और संतों द्वारा नियामक सिध्धानतों के पालन के माध्यम से उनकी पूजा की जाती है. जहां तक ध्यान का संबंध है, महान व्यक्ति हृदे के भीतर क्रिशन के पालोकिक रूप का ध्यान करते हैं. इस प्रकार महान व्यक्तियों का मन सदैव क्रिशन में लगा रहता है. कृष्ण में लगे अपने मन के साथ स्वाभाविक रूप से मोहित भक्त केवल कृष्ण की बात करते हैं कृष्ण की बात करना या कृष्ण का गाना कीर्टन कहलाता है भगवान चैतन्य सलाह देते हैं कीर्तनिया, सदाहरी, जिसका अर्थ है हमेशा कृश्न के बारे में सोचना और बात करना और कुछ नहीं यही कृष्ण भावनामृत कहा जाता है, कृष्ण भावनामृत इतना उदाता है कि जो कोई भी इस प्रक्रिया को अपनाता है वो जीवन की उच्चतम पून्ता तक उन्नत होता है, मुक्ति की अवधारना से बहुत परे इसलिए भगवत गीता में कृष्ण हर किसी को हमेशा उनके बारे में सोचने, उनकी भक्ती सेवा करने, उनकी पूजा करने और उन्हें प्रनाम करने की सलाह देते हैं इस प्रकार एक भक पूरी तरह से कृष्ण रूप हो जाता है और हमेशा कृष्ण भावनामरित में स्थित होने के कारण अंततर कृष्ण के पास वापस चला जाता है। एध्यपी वेदों ने कृष्ण के विभिन अंशों के रूप में विभिन देपताओं की पूजा की सिफारिश की है यह समझना चाहिए कि ऐसे निर्देश कम बुद्धिमान पुरुशों के लिए हैं जो अभी भी भौतिक इंडियत्रिप्ती से आकरशित हैं। लेकिन वह व्यक्ती जो वास्तव में मानव जीवन के मिशन की पूर्ण पूर्टी चाहता है उसे केवल भगवान कृष्ण की पूजा करनी चाहिए और यह मामले को सरल करेगा और उसके मानव जीवन की सफलता की पूरी गारंटी देगा। यद्यपी आकाश, जल और भूमी सभी भूतिक संसार का हिस्सा हैं। जब कोई ठोस भूमी पर खड़ा होता है तो उसकी स्थिती उस स्थिती से अधिक सुरक्षित होती है जब वह आकाश या जल में खड़ा होता है। पर खड़ा होता है क्योंकि पत्थर और लकड़ी दोनों प्रित्वी की सतह पर ठिके होते हैं। लेकिन यह उत्तर दिया जा सकता है कि यदि कोई प्रित्वी की सतह पर सीधे खड़ा होता है तो वह लकड़ी या पत्थर पर खड़े होने की तुलना में अधिक सुरक्षित होता है जो पृत्वी पर टिका होता है दूसरे शब्दों में परमात्मा की शरण लेना या निराकार ब्रह्मा की शरण लेना उतना सुरक्षित मार्ग नहीं है जितना की कृष्ण भावनामरित में कृष्ण की सीधी शरण लेना इसलिए ग्यानियों और योगियों की स्थित क्रिष्ण के भक्तों की स्थिती जितनी सुरक्षित नहीं है। इसलिए भगवान क्रिष्ण ने भगवत गीता में सलाह दी है कि केवल वही व्यक्ती देवताओं की पूजा करता है, जो अपनी बुद्धी खो चुका है। और अव्यक्तिक ब्रह्म से जुड़े व्यक्तियों के बारे में श्रीमत भागवत्न कहते हैं, मेरे प्रिय भगवान, जो लोग खुद को मान से कटकलों से मुक्त मानते हैं, वे आपके कमल का आश्रय पाने में असमर्थता के कारण अभी तक भौतिक प्रकृती के प्रदूशन से शुधन नहीं होए हैं। पैर, यद्यपी व प्रहम में अस्तित्व की पालोकिक स्थिती तक उठ जाते हैं, वे निश्चित रूप से उस उच्छ स्थिती से नीचे गिर जाते हैं क्योंकि वे आपके चरण कमलों का उफास करते हैं। इसलिए भगवान क्रिशन सलाह देते हैं कि देवताओं के उपासक बहुत बुद् प्रिय भगवान सभी द्रिश्टिकोनों पर विचार करते हुए यदि किसी व्यक्ति को अपने से श्रेष्ट किसी की पूजा करनी हैं, तो अच्छे व्यवहार से उसे आपके चरण कमलों की पूजा में रहना चाहिए क्योंकि आप परम नियंतरक हैं निर्मान, आप तीनों लोकों के नियंतरक हैं, भूव, भूवह ततास्व, आप चौदा उप्री और निचले संसारों के नियंतरक हैं और आप तीन भवतिक गुनों के नियंतरक हैं देवता और आध्यात्मिक ज्यान में उन्नत व्यक्ति हमेशा आपकी पालोकिक लीलाओं के बारे में सुनते और जब करते हैं क्योंकि इस प्रक्रिया में पापपून जीवन के संचित परिनामों को निश्प्रभावी करने की विशिष्ट शक्ती होती है बुद्धिमान व्यक्ति वास्तव में आपकी अम्रितमाई गतिविधियों के सागर में डूप की लगाते हैं और बहुत धहर्यपूर्वक उनके बारे में सुनते हैं इस प्रकार वे तुरंद भौतिक गुनों के कलमश से मुप्थ हो जाते हैं उन्हें आध्यात्मिक जीवन में उन्नती के लिए कठोर तपस्या और तपस्या नहीं करनी पड़ती आपकी दिव्य लीलाओं का यह जप और श्रवन आत्म साक्षातकार के लिए सबसे आसान प्रक्रिया है केवल पालोकिक संदेश के विनमर श्रवन ग्रहन से किसी का हृदय सभी गंदी चीजों से शुध हो जाता है इस प्रकार कृष्ण भावनामरित एक भक्त के हृदय में स्थिर हो जाता है महान प्राधिकारी भीष्मदेव ने यह भी राय दी है कि भगवान के परम व्यक्तित्व के बारे में जप और श्रवन की यह प्रक्रिया सर्वोचधार्मिक प्रक्रिया है और तैंतिरिय उपनिशत कहता है कि पून पुरुशोत्तम भगवान की पूजा सभी वैदिक कर्मकांडों का सार है प्रिय भगवान, साकार वेद ने आगे कहा, जो भक्त केवल भक्ती गतिविदियों की प्रक्रिया द्वारा, विशेश रूप से श्रवन और जब द्वारा खुद को उपर उठाना चाहता है वह बहुत जल्द भौतिक अस्तित्व के द्वंदवों के चंगुल से बाहर आ जाता है तपस्या और तपस्या की इस सरल प्रक्रिया से भक्त के हृदे के भीतर स्थित परमात्मा बहुत प्रसन होते हैं और भक्त को निर्देश देते हैं ताकि वह घर वापस जा सके, भगवान के पास वापस जा सके भगवद गीता में कहा गया है कि जो अपनी सारी गतिविदियों और इंद्रियों को भगवान की भक्ती सेवा में लगाता है वह पूरी तरह से शांत हो जाता है क्योंकि परमात्मा उससे संतुष्ठ है, इस प्रकार भक्त गर्मी और सर्दी, सम्मान और अपमान जैसे सभी द्वंद्वों से मुक्त होने के कारण वह पालोकिक आनंद का अनुभव करता है और वह अब भहतिक अस्तित्व के कारण चिंताओं और चिंताओं से ग्रस्त नहीं होता है। भगवान भगवत गीता में पुष्टी करते हैं, मेरा परम धाम एक दिव्यस्थान है, जहां से जाने के बाद कोई इस भहतिक संसार में वापस नहीं आता है। अधारित विधियों द्वारा भक्ती सेवा प्रदान करें। यदि कोई व्यक्ती कृष्ण भावनामृत और भक्ती सेवा में सनलग नहीं है, तो उसके लिए जीवन के लक्षन प्रदर्शित करना व्यर्थ है। आमतोर पर अगर कोई व्यक्ती सांस ले रहा है तो उसे जीवित मान लिया जाता है। लेकिन कृष्ण भावनामृत से रहित व्यक्ती की तुलना लोहार की दुकान की धोरंकनी से की जा सकती है। बड़ी धोरंकनी चमने की थेली होती है जो हवा को बाहर निकालती और खीचती है और एक मनुष्य जो केवल कृष्ण भावनामृत और प्रेमपून भक्ती सेवा को अपनाए बिना तवचा और हड़ियों के थेले के भीतर रहता है वह धोरंकनी से बहतर नहीं है। इसी तरह, एक अभध के जीवन की लंबी अभधी की तुलना एक पेड के लंबे अस्तित्व से की जाती है, उसकी खाने की क्षमता की तुलना कुत्तों और सुअरों के खाने से की जाती है, और यौन जीवन में उसके आनन की तुलना सुअरों और बक्रियों से की जाती लौकिक अभिव्यक्ति इस भौतिक दुनिया के भीतर महा विश्णु के रूप में भगवान के सरवोच व्यक्तित्व के प्रवेश के कारण संभव हुई है महा विश्णु की दृष्टी से समग्र भौतिक उर्जा उत्तेजित होती है और केवल तभी तीन भौतिक गुनों की परस पर क्रिया शुरू होती है इसलिए यह निश्कर्ष निकाला जाना चाहिए कि हम जो भी भौतिक सुविधाओं का आनंद लेने की कोशिश कर रहे हैं वे केवल भगवान के परम व्यक्तित्व की दया के कारण उपलब्ध है शरीर के भीतर अस्तित्व के पांच अलग अलग विभाग हैं जिन्हें अन्नमय, प्राणमय, मनो माया, विज्ञान माया और अंत में आनंद माया के रूप में जाना जाता है जीवन के प्रारंब में प्रत्येक जीवाहार के प्रती सचेत रहता है अच्छा भोजन पाकर ही बालक या पशु को त्रिप्ती होती है चेतना की यह अवस्था जिसमें लक्ष एशो आराम से भोजन करना है अन्न माया कहलाती है अन्ना का अर्थ है भोजन इसके बाद व्यक्ति जीवित होने की चेतना में रहता है यदि कोई आक्रमन या विनाश के बिना अपना जीवन जारी रख सकता है तो वह स्वयम को सुखी समझता है इस चरण को प्राण माय या किसी के अस्तित्व की चेतना कहा जाता है इस अवस्था के बाद जब व्यक्ति मानसिक स्तर पर स्थित होता है तो उसकी चेतना मनो माया कहलाती है भौतिकवादी सभ्यता मुख्य रूप से अन्नमय, प्राणमय और मनो माया इन तीन अवस्थाओं में स्थित है सभ्य व्यक्तियों की पहली चिंता आर्थिक विकास है, अगली चिंता विलोपन के खिलाफ रक्षा है और अगली चेतना मान से कटकले हैं, जीवन मूलियों के प्रती दार्शनिक द्रिश्टिकों यदि दार्शनिक जीवन की विकासवादी प्रक्रिया द्वारा कोई बौधिक जीवन के मंच पर पहुंच जाता है और यह समझ जाता है कि वह यह भौतिक शरीर नहीं बलकि एक आध्यात्मिक आत्मा है तो वह विज्ञान मैं अवस्था में स्थित है फिर आध्यात्मिक जीवन में विकास के द्वारा वह सर्वोच भगवान या सर्वोच आत्मा की समझ में आता है जब कोई उनके साथ अपना संबंध विक्सित करता है और भक्ती सेवा करता है तो जीवन की उस अवस्था को क्रिशन भावनामरित कहा जाता है आनन्द में अवस्था आनंद माया ज्यान और अनंद काल का आनंद मय जीवन है जैसा की विदान सूत्र में कहा गया है आनंद मयो अभ्यासात परम ब्रह्म और अधिनस्त ब्रह्मन या देवत्व के सर्वोच व्यक्तित्वर और जीव दोनों स्वभाव से आनंदेत हैं जब तक जीव जीवन की निचली चार अवस्थाओं अन्नमय, प्राणमय, मनोमाया और विज्ञानमय में स्थित हैं, तब तक उन्हें जीवन की भौतिक स्थिती में माना जाता है, लेकिन जैसे ही कोई पहुंचता है आनंदमाया की अवस्था, वह एक मुक्तात्मा है भगवत गीता में इस आनंदमया अवस्था की व्याख्या ब्रह्मभूत अवस्था के रूप में की गई है, वहां यह कहा जाता है कि जीवन की ब्रह्मभूत अवस्था में न कोई चिंता होती है और न कोई लालसा यह चरण तब शुरू होता है जब व्यक्ति सभी जीवों के प्रती समान रूप से इच्छुक होता है और फिर यह क्रेशन भावनामरित के चरण तक फैलता है जिसमें व्यक्ति हमेशा पूर्ण पुरुशोत्तम भगवान की सेवा करने के लिए लालायत रहता है भक्ति सेवा में उन्नती की यह लालसा भोतिक अस्तित्व में इंड्रियत रिप्ती की लालसा के समान नहीं है दूसरे शब्दों में आध्यात्मिक जीवन में लालसा बनी रहती है लेकिन यह शुधः हो जाती है इसी प्रकार जब हमारी इंद्रियां शुध हो जाती हैं तो वे सभी भौतिक अवस्थाओं से मुक्त हो जाती हैं अर्थात अन्नमय, प्राणमय, मनो माया और विज्ञान माया और वे सर्वोचस्तर पर स्थित हो जाते हैं आनंद मय या क्रिशन भावनाम रित में आनंद मय जीवन मायावादी दार्शनिक आनंद माया को परमात्मा में विलीन होने की अवस्था मानते हैं उनके लिए आनंद मय का अर्थ है कि परमात्मा और जीवात्मा एक हो जाते हैं लेकिन वास्तविक तथे यह है कि एकतव का अर्थ परमात्मा में लीन हो जाना और अपने व्यक्तिगत अस्तित्व को खो देना नहीं है अध्यात्मिक अस्तित्व में लीन होना जीव का अनंद काल और ज्ञान के पहलूओं में सरवोच भगवान के साथ गुनात्मक एक्ता की अनुभूती है लेकिन वास्तविक आनंद मैं आनंद मैं अवस्था तब प्राप्त होती है जब कोई भकती सेवा में लगा होता है भगवद गीता में इसकी पुष्टी की गई है, मदभक्तिम लबते पराम यहां भगवान कृष्ण कहते हैं कि ब्रह्म भूत आनंद मैं अवस्था तभी पून होती है जब सरवोच और अधीनस्थ जीवों के बीच प्रेम का आदान प्रदान होता है जब तक कोई इस आनंद मैं अवस्था में नहीं आता, तब तक उसकी श्वास लोहार की दुकान की धोरकनी की श्वास के समान है, उसकी जीवन अवधी एक व्रिक्ष के समान है, और वहूंट, सुवर और सुवर जैसे निमनतर पश्वों से बहतर नहीं है कुत्ते, निस्संदे सनातन जीव का किसी भी समय विनाश नहीं किया जा सकता है, लेकिन जीवन की निचली प्रजातियां दयनी अस्थिती में रहती है, जबकि जो परम भगवान की भक्ती सेवा में लगा हुआ है वह सुखद या आनंद मैं, जीवन की स्थिती में स्थित ह उपर वर्नित विभिन चरण, सभी भगवान के परम व्यक्तित्व के साथ संबंध में हैं एध्यपी सभी परिस्थितियों में भगवान और जीव दोनों का अस्तित्व है अंतर यह है कि भगवान का सर्वोच व्यक्तित्व हमेशा आनंद मैं अवस्था में मौजूद रहता है जबकि अधीनस्त जीव अपनी सूक्षम स्थिती के कारण खंडित अंशों के रूप में होते हैं सर्वोच भगवान जीवन के अन्य चरणों में गिरने के लिए प्रवन है यद्यपी सभी अवस्थाओं में सर्वोच भगवान और जीव दोनों मौजूद है भगवान का सर्वोच व्यक्तित्व हमेशा हमारे जीवन की अवधारना से परे है चाहे हम बंधन में हो या मुक्ती में परम भगवान की कृपा से संपून लोकिक अभिव्यक्ती संभव है यह परम भगवान की कृपा से मौजूद है और नश्ठ होने पर यह परम भगवान के अस्तित्व में विलीन हो जाती है इस प्रकार परम भगवान परम अस्तित्व हैं, सभी कारणों के कारण हैं इसलिए निशकर्श यह है कि कृष्ण भावनामरित के विकास के बिना किसी का जीवन केवल समय की बरबादी है जो लोग बहुत भावतिकवादी हैं और आध्यात्मिक दुनिया की स्थिती को नहीं समझ सकते हैं कृष्ण का निवास, महान संतों ने यौगिक प्रक्रिया की सिफारिश की है जिससे व्यक्ति धीरे-धीरे उदर पर ध्यान से उठता है जिसे मुलाधार या मनिपूरक ध्यान कहा जाता है मुलाधार और मनिपूरक तकनी की शब्द हैं जो पेट के भीतर आतों को संदर भित करते हैं मोटे तोर पर भौतिकवादी लोग सोचते हैं कि आर्थिक विकास सबसे महत्वपूर्ण है क्योंकि वे इस धारणा के तहत हैं कि एक जीव केवल खाने से ही जीवित रहता है ऐसे घोर भौतिकवादी व्यक्ति यह भूर जाते हैं कि यदि पी हम जितना चाहें उतना खा सकते हैं यदि भोजन पच्ता नहीं है तो यह आपच और अमलता की परेशानी पैदा करता है इसलिए भोजन अपने आप में जीवन की महत्व पूर्ण उर्जा का कारण नहीं है खाने के पाचन के लिए हमें दूसरी पराशक्ति का आश्रे लेना पड़ता है जिसका उलेक भगवद गीता में वैश्वन के रूप में किया गया है भगवान कृष्वन भगवद गीता में कहते हैं कि वे वैश्वन के रूप में पाचन में मदद करते हैं देवत्व का सर्वोच व्यक्तित्व सर्वव्यापी है इसलिए पेट में वैश्वन के रूप में उनकी उपस्थिती असाधारन नहीं है कृष्ण वास्तव में हर जगह मौजूद हैं वैशनव, इसलिए विश्णू के मंदिरों के साथ अपने शरीर को चिनित करता है वह पहले पेट पर, फिर छाती पर, फिर कॉलबोन के बीच, फिर माथे पर, और धीरे धीरे वसिर के उपर, ब्रम्हा पर तिलक मंदिर लगाता है रंधरा, एक वैशनव के शरीर पर अंकित तिलक के तेरह मंदिरों को इस प्रकार जाना जाता है माथे पर भगवान केशव का मंदिर है, पेट पर भगवान नारायन का मंदिर है, छाती पर भगवान माधव का मंदिर है, और माथे पर भगवान माधव का मंदिर है गला, दो हसली के बीच, भगवान गोविंद का मंदिर है कमर के दाहिनी और भगवान विश्नु का मंदिर है, दाहिनी भुजा पर भगवान मधुसुदन का मंदिर है और हसली के दाहिनी और भगवान त्रिविक्रम का मंदिर है इसी प्रकार कमर के बाही और भगवान वामन देव का मंदिर है, बाही और श्रीधर का मंदिर है, हसली के बाही और हृशीकेश का मंदिर है, उपरी पीट पर पदमनाव नामक मंदिर है और निचले हिस्से में वापस मंदिर बुलाया दा मोदर सिर्के शीवष पर वासुदेव नामक मंदिर है ये शरीर के विभिन भागों में भगवान की स्थिती पर ध्यान की प्रक्रिया है लेकिन जो वैश्नव नहीं है उनके लिए महान रिशी जीवन की शारीरिक अवधारना पर ध्यान देने की सलाह देते हैं, आतों पर ध्यान, हृदय पर, गले पर, महों पर, माथे पर और फिर सिर के उपर महान संत अरुन की शिश परमपरा के कुछ रिशी हृदय पर ध्यान करते हैं, क्योंकि परमातमा जीव के साथ हृदय के भीतर रहता है इसकी पुष्टी भगवत गीता 15 वे अध्याय में की गई है जहां भगवान कहते हैं मैं सबके हृदय में स्थित हूँ भक्ती सेवा के भाग के रूप में वैशनव भगवान की सेवा के लिए शरीर की रक्षा करते हैं लेकिन जो स्थूल भौतिकवादी हैं वे शरीर को की कार करते हैं वे विभिन शारीरिक अंगों जैसे मनिपुर्क, दहर और हृदय पर ध्यान की योगिक प्रक्रियादवारा शरीर की पूजा करते हैं धीरे-धीरे सिर के शीर्ष पर ब्रहमरंद्र की और बढ़ते हैं प्रथम श्रेणी के योगी जिन्होंने योग प्रनाल के अभ्यास में पूर्णता प्राप्त कर ली है, अंतता ब्रह्मरंद्र के माध्यम से बहुतिक या आध्यात्मिक दुनिया में से किसी एक ग्रह में जाते हैं। कैसे एक योगी अपने आपको दूसरे ग्रह पर स्थानांतरित कर सकता है इसका विशद वर्नन श्रीमत भागवत्न के दूसरे सर्ग में किया गया है। पैर माना जाता है, ब्रह्मान के मध्य भाग को भगवान की नाभी या उदर माना जाता है, उप्री ग्रह प्रनाली जैसे जनलोक और महर लोक भगवान का हृद्य हैं, और सर्वोच ग्रह प्रनाली, ब्रमलोक को भगवान के सिर के उपर माना जाता है। उपासक की स्थिती के अनुसार महान रिशियों द्वारा सुझाई गई विभिन प्रक्रियाएं हैं, लेकिन सभी ध्यान योगिक प्रक्रियाओं का अंतिम उद्देश घर वापस जाना है, भगवत धाम वापस जाना है। लोक, सभी भौतिक ग्रहों के उपर स्थित हैं। ये वेकुंट ग्रह सनातन धाम के रूप में जाने जाते हैं, और वे शाश्वत हैं। वे कभी नश्ट नहीं होते, यहां तक कि इस भौतिक संसार के विनाश से भी नहीं। साकार वह मानव जीवन के विशिष उद्देश को पूरा करने में निराश हो गया है। भगवान के लिए साकार वेदों की अगली प्रार्थना उनके जीवन की विभिन प्रजातियों में प्रवेश करने से संबंधित है। यह भगवत गीता 14. अध्याय में कहा गया है कि प्रत्य एक प्रजाती और जीवन के रूप में सर्वोच भगवान का अध्यात्मिक अंच मौझूद है। भगवान स्वयम गीता में दावा करते हैं कि वे सभी रूपों और प्रजातियों के बीज देने वाले पिता हैं, इसलिए सभी को भगवान का पुत्र माना जाना चाहिए। परमात्मा के रूप में सबके हृदय में परमेश्वर का प्रवेश कभी-कभी निर्विशिश्वादियों को जीवों की तुलना परमेश्वर से करने के लिए भ्रमित कर देता है। वे सोचते हैं, परमेश्वर और आत्मा दोनों ही विभिन शरीरों में प्रवेश करते हैं, तो भेश कहा है। अंदर, जीता में सपश्ट रूप से कहा गया है कि भगवान जीवात्मा को बुद्धी प्रदान करते हैं और स्मृति तथा विस्मृति दोनों ही परमात्मा के प्रभाव के कारण हैं। परमात्मा की स्वीकृति के बिना कोई भी स्वतंत रूप से कार्य नहीं कर सकता। प्रदर्शित होती है। व्यक्तिगत आत्मा का साक्षी और सलाहकार बन जाता है, तो उसकी एक रसकी स्थिती में जरा भी परिवर्तन नहीं होता है। प्रदर्शित के अनुपात में ही कर सकता है। पूतना को मार कर अपनी पूरी शक्ती का प्रदर्शन कर सकते थे और अन्यराक्षस जिन्होंने उस पर हमला किया। इस प्रकार भगवान के सरवोच व्यक्तित्व की आध्यात्मिक शक्ती को एक रस या बिना परिवर्तन के कहा जाता है। इसलिए पूर्शोत्तम भगवान ही एक मात पूजनी अवस्तो हैं और यह उन लोगों के लिए पूरी तरह से जाना जाता है जो भौतिक प्रकृती के गुनों से असिंक्रिमित हैं। दूसरे शब्दों में केवल मुक्त आत्माई ही भगवान के परम व्यक्तित्व की पूजा कर सकती हैं। अच्छी तरह से जानते हुए कि वासुदेव, कृष्ण, सभी कारणों के कारण हैं, भगवान के प्रती समर्पन करते हैं। वेज जारी रखते हैं, जैसा की पहले ही समझाया जा चुका है, चूनकी मन, बुद्धी और इंद्रियां हमें भगवान द्वारा दी गई हैं। जब इन उपकरणों को वास्तव में शुद्ध किया जाता है, तो उन सभी को भगवान की भक्ती सेवा में सनलग्न करने के अलावा कोई विकल्प नहीं होता है। एक जीव का जीवन की विभिन प्रजातियों में फंसना उसके मन, बुद्धी और इंद्रियों के भौतिक गतिविधियों में गलत उप्योग के कारण है। जीव के कर्मों के परिनाम स्वरूग विभिन प्रकार के शरीर प्रदान किये जाते हैं, और वे भौतिक प्रकृती द्वारा जीव की इच्छा के अनुसार बनाये जाते हैं। क्योंकि एक जीव एक विशेश प्रकार के शरीर की इच्छा रखता है और उसका हगदार है, यह उसे भौतिक प्रकृती द्वारा परम भगवान के आदेश के तहट दिया जाता है। श्रीमत भागवत्म, तीसरे सर्ग में, यह समझाया गया है कि एक जीव को एक विशेश प्रकार के शरीर को विक्सित करने के लिए उच्छ अधिकारी के नियंत्रन में एक पुरुष के वीर्य के भीतर रखा जाता है और एक विशेश महिला के गर्ग में इंजेक्ट किया जा जीवन की विबिन प्रजातियों में, या तो एक देपता, मानव या पशुष शरीर में स्थित हो जाता है वैदिक साहित्य में यह बताया गया है कि जीवन की विबिन योनियों में फंसे जीव परमेशवर के अंच्छ हैं मायावादी दार्शनिक जीव को जीव समझने की भूल करते हैं परमात्मा जो वास्तव में जीव के साथ मित्र के रूप में बैठे हैं क्योंकि परमात्मा भगवान के सर्वोच व्यक्तित्व का स्थानिय पहलू और व्यक्तिगत जीव दोनों शरीर के भीतर हैं कभी कभी एक गलत फहमी हो जाती है कि दोनों के बीच कोई अंतर नहीं है। लेकिन व्यक्तिगत आत्मा और परमात्मा के बीच एक निश्चित अंतर है और इसे वराह पुरान में इस प्रकार समझाया गया है। परम भगवान के दो प्रकार के अंश हैं। जीव को विभिनांश कहा जाता है और परमात्मा या परम भगवान का पून विस्तार स्वांश कहा जाता है। सरवोच व्यक्तित्व का स्वांश पून विस्तार उतना ही शक्तिशाली है जितना की स्वयम भगवान। परम पुरुष की शक्ति और परमात्मा के रूप में उनके पूर्ण विस्तार के बीच किन्चित मात्र भी अंतर नहीं है। लेकिन विभिनांच अंशों में भगवान की शक्तियों का केवल एक छोटा सा अंश होता है। तो शिव और जीव के बीच का अंतर यह है कि भगवान का सर्व शुब व्यक्तित्व कभी भी भौतिक गुनों से प्रभावित नहीं होता है जबकि पूरुष उत्तम भगवान के सूप्षम अंश भौतिक प्रकृति के गुनों से प्रभावित होते हैं। किसी विशेश जीव के शरीर के भीतर स्थित परमात्मा भगवान का पूर्ण अंश होने के नाते व्यक्तिगत जीव द्वारा पूजनिया है। महान संतों ने इसलिए निशकर्ष निकाला है कि ध्यान की प्रक्रिया को इस तरह से डिजाइन किया गया है कि व्यक्तिगत जीव अपना ध्यान पर मात्मा रूप विशनु के चरण कमलों पर केंद्रित कर सके। यही वास्तविक समाधी है। जीव को अपने स्वयम के प्रयास से भौतिक बंधन से मुक्त नहीं किया जा सकता है। इसलिए उसे परम भगवान या अपने भीतर स्थित परमात्मा के चरण कमलों की भक्ति सेवा करनी चाहिए। और मुझे आपके साथ ज्यान के सरवोचा आनंद में जीवन का आनंद लेने का विशेश अधिकार है। इसलिए मेरे प्रिय भगवान कृपया मुझे अपनी प्रेम्माई सेवा प्रदान करने का आदेश दे ताकि मुझे फिर से पालोकिक आनंद की अपनी मूस्थिती में लाया जा सके। महान व्यक्ति समझते हैं कि इस भौतिक संसार में उल्जा हुआ जीव अपने प्रयासों से मुक्त नहीं हो सकता। द्रिल विश्वास और भक्ति के साथ ऐसे महान व्यक्तित्व भगवान को पालोकिक प्रेम्माई सेवा प्रदान करने में स्वयम को सनलगन करते हैं। यही साकार वेदों का निर्नाय है। साकार वेद जारी रखा, प्रिय भगवान, परम सत्य का पून ज्यान प्राप्त करना बहुत कठिन है। आपका स्वामी पतित आत्माओं पर इतना दयालू है कि आप विभिन अफ्तारों में प्रकट होते हैं और विभिन गत ख्यानों को पढ़ने के लिए स्वाभाविक जुकाव होता है जिन में सामान्य जीवों की महिमा की जाती है, लेकिन जब वे आपकी शाश्वत लीलाओं को चितरित करने वाले वैदिक साहित्य से आकरशित होते हैं, तो वे वास्तव में पालोकिक आनंद के सागर में दूप की लगाने से ताजा महसूस करता है, वैसे ही बधर आत्मा जो भौतिक गतिविधियों से बहुत अधिक ग्रिना करती है, ताजा हो जाती है और केवल आपकी लीलाओं के पालोकिक महासागर में दूप की लगाने से बहौतिक गतिविधियों की सारी थकान भूल जात और अंतता वह दिव्य आनंद के सागर में विलीन हो जाता है। के लिए स्वर्गिय ग्रहों पर जाने के लिए भौतिक गतिविधियों में कोई दिल्चस्पी नहीं। शुद्ध भक्त केवल परमहंस या महान मुक्त भक्तों की संगती की तलाश करते हैं ताकि वे आपकी महिमा के बारे में लगातार सुन सकें और कीर्टन कर सकें। इस उद्धेश के लिए शुद्ध भक्त जीवन के सभी सुखों का त्याग करने के लिए तैयार रहते हैं। यहां तक पारिवारिक जीवन और तथाकतित समाज, दोस्ती और प्रेम के भौतिक सुखों को भी त्याग देते हैं। अपने मन, इंद्रियों और बुद्धी को शुद्ध करने में सक्षम होता है, तो उसका मन उसका मित्र बन जाता है। नहीं तो उसका मन हमेशा उसका दुश्मन होता है। पूजा करने का प्रयास करके ए, देवता या आत्मसाक्षातकार की किसी अन्य प्रक्रिया को अपना कर, जीव जन्म और मृत्यू के चक्र का शिकार हो जाता है, और कोई भी अनुमान नहीं लगा सकता है कि जीवन की ग्रिनित योनी जैसे बिल्लियों और कुत्तों में प्र पूजा करते हैं, जैसे मास और शराब और अन्य नशीले पदार्थों का आनंद लेते हैं, और मृत्यू के बाद उन्हें निम्योनियों में जन्म लेने के लिए मजबूर किया जाता है। मनुष्य जीवन अपनी स्थिती को समझने का एक अफसर है, इसलिए सबसे बुद्धिमान व्यक्ती बिना विचलित हुए केवल अपने मन, इंद्रियों और शरीर को भगवान की सेवा में लगाने के लिए भक्ती सेवा को अपनाता है। वे शरीर के भीतर प्राणवायू को नियंतरित करने की योगिक प्रक्रिया में स्वयम को सनलगन करते हैं। वे विश्णु के स्वरूप पर मन को एकाग करके और इंद्रियों को अत्यंत कर्थोर्ता से वश में करके योगाभयास करते हैं। परन्तु बहुत श्रमसाध्य तपस्या और नियमन के बाद भी वे वही गती प्राप्त करते हैं, जो आपसे शत्रुता रखने वाले व्यक्तियों की होती है। दूसरे शब्दों में, योगी और महान, बुद्धिमान दार्शनिक विचारक दोनों अंतताह वेक्तिक ब्रह्म दीग्ति को प्राप्त करते हैं, जो राक्षसों द्वारा स्वचालित रूप से प्राप्त की जाती है जो भगवान के नियमित शत्रु हैं। कांस, शिशुपाल और दंत्वक जैसे असुरों को ब्रह्म तेज प्राप्त होता है क्योंकि वे शत्रुतावश भगवान के परम व्यक्तित्व का निरंतर ध्यान करते हैं। गोपियों जैसी महिलाएं वासना के आदेश के तहट आप पर ध्यान केंद्रित करते हैं। श्रीधर स्वामी ने इस संबंध में एक अच्छा श्लोक लिखा है, मेरे प्रिय भगवान, आपके चरन कमलों के बारे में हमेशा सोचते रहना बहुत कठिन है। यह उन महान भगवान के लिए संब्भव है जो पहले से ही आपके लिए प्रेम प्राप्त कर चुके हैं और दिव्य प्रेम मही सेवा में लगे हुए हैं। मेरे प्रिय भगवान, मैं चाहता हूँ कि मेरा मन भी किसी तरह आपके चरन कमलों पर कम से कम कुछ समय के लिए स्थिर हो जाए। व्यक्तिगत निवास, गोलोक व्रिंदावन या वैकुंट ग्रहों के लिए। निर्विशिश्वादी और सगुनवादी दोनों ही आध्यात्मिक शेत्र, आध्यात्मिक आकाश में प्रवेश करते हैं, लेकिन निर्विशिश्वादियों को निराकार ब्रहम तेज में अपना स्थान दिया जाता है, जबकि सगुनवादियों को उनकी इच्छा के अनु नहीं समझ सकता है, जो हाल की पीडी के जन्म से पहले रहते थे, हम देवत्व के सर्वोच व्यक्तित्व, नारायन या कृष्ण को समझने में असमर्थ हैं, जो शाश्वत रूप से विध्यमान है। गर्भोंट शाय विष्णू के उदर से निकले कमल के फूर पर जब तक ब्रह्मा का जन्म नहीं हुआ, तब तक यह खाली और अंधेरा था। इन दो प्रकार के देवताओं से धीरे-धीरे मनुष्य सहित अन्य सभी जीव प्रकट हुए। इस प्रकार ब्रह्मा सहित इस भौतिक जगत के सभी जीवित प्राणियों, सभी देवताओं और सभी राक्षसों को आधुनिक माना जाना चाहिए। इसका मतलब है कि वे सभी हाल ही में पैदा हुए थे। इसलिए, जिस तरह एक परिवार में हाल ही में पैदा हुआ व्यक्ति अपने दूर के पूर्वज की स्थिती को नहीं समझ सकता है, इस भौतिक दुनिया में कोई भी आध्यात्मिक दुनिया में सरवोच भगवान की स इस प्रकार इस सृजित परिस्थिती में सृष्टी के मूद स्रोत को समझने के साधन के रूप में निर्मित किसी भी प्रक्रिया को आधुनिक माना जाना चाहिए। अवस्था में होते हैं, नारायन के भीतर आराम करते हैं, तब ये सभी निर्मित प्रक्रियाइं शुन्य हो जाती हैं, और शुन्य है और कार्य नहीं कर सकता, भक्ती सेवा, हालां कि शाश्वत आध्यात्मिक दुनिया में हमेशा के लिए चल रही है, इसलिए आत्मसाक्षात या ईश्वर प्राप्ती की एक मात्र वास्तविक प्रक्रिया भक्ती सेवा है, और जो इस प्रक्रिया को अपनाता है, वह ईश्वर प्राप्ती की वास्तविक प्रक्रिया को अपनाता है, इस संबंध में, श्रीर श्रीधर स्वामी ने एक श्लोप की रचना की है, जो इस व्यक्त करता है कि सबकुछ का सर्वोचस्रोथ, पून पुरुशोत्तम भगवान इतना महान और असी में थे कि जीव के लिए किसी भी भौतिक अधिग्रहन द्वारा उन्हें समझना संभव नहीं है। इसलिए व्यक्ती को भगवान से प्रार्थना करनी चाहिए कि वे उनकी भक्ती सेवा में हमेशा के लिए लगे रहें, ताकि भगवान की क्रिपा से व्यक्ती स्रिष्टी के सर्वोचस्रोथ को समझ सके। सृष्टी के सरवोचसोथ, परमभगवान, स्वयम को केवल भक्तों के लिए प्रकट करते हैं। भगवत गीता के चौथे अध्याय में भगवान अर्जुन से कहते हैं, मेरे प्रिय अर्जुन, क्योंकि तुम मेरे भक्त हो और क्योंकि तुम मेरे घनिष्ट मित्र हो, मैं तुम्हें अपने बारे में समझने की प्रक्रिया बताऊंगा दूसरे शब्दों में, सृष्टी के सर्वोचस्रोथ, भगवान के परम व्यक्तित्वक को हमारे अपने प्रयास से नहीं समझा जा सकता है, हमें भक्ती सेवा से उन्हें प्रसंद करना होगा, और तब वे स्वयम को हमारे सामने प्रकट करेंगे, तब हम उसे कुछ हद तक समझ सकते हैं, विभिन प्रकार के दा शेशवादी हैं और मायावादी कहलाते हैं, उनमें से हर एक अपनी राय स्थापित करने की कोशिश की है, हालां कि बाद में उन सभी ने समझोता किया और कहा कि सभी राय एक ही लक्ष की ओर ले जाती हैं और इसलिए हर राय मान्य है, साकार वेदों की प्रार्थनाओं के नुसार, हालां कि उनमें से कोई भी मान्य नहीं है क्योंकि उनके ग्यान की प्रक्रिया अस्थाई भोतिक संसार के भीतर बनाई गई है, वे सभी वास्तविक बिंदू से चूप गए हैं, पून पुरुशोत्तम भगवान या परम सत्यक केवल भक्ती सेवा द्वारा ही होना चाहिए और ऐसी गतिविधिया एक व्यक्ति को उचतम पून ताकी ओर ले जाएंगी, लेकिन भगवत गीता के नौवे अध्याय में इसका खंडन किया गया है, जहां भगवान क्रिशन कहते हैं कि पवित्र गतिविधियों के द्वारा किसी को स्वर्गिय ग्रहों तक उपर उठाया जा सकता है, लेकिन जैसे ही किसी के पवित्र गतिविधियों का संचे समाप्त हो जाता है, उसे छोड़ना होगा स्वर्गिय ग्रहों में भौतिक सम्रिध्धी के एक उच्छ स्तर का आनंद लेते हैं और तुरंत इन निचले ग्रहों पर वापस आ जाते हैं, जहां जीवन की अब्धी बहुत कम होती है और जहां बहुत एक सुख का स्तर निम्न श्रेनी का होता है, भगवद गीता में प्रयुक्त सटीक शब्ध हैं क्षीने पुन्य मर्ति लोकम विष्टी, इसलिए मिमान सक दार्शनिकों का यह निशकर्ष की पवित्र कर्म व्यक् पवित्र गतिविधियां अग्यान और जुनून के कारण होने वाले संदूशन में से एक को शुध कर सकती हैं, लेकिन यह शुद्धी भगवद गीता, श्रीमत भगवद मिया इसी तरह के ग्रंथों के रूप में भगवान के पालोकिक संदेश को लगातार सुनने में लग भगवद गीता में यह भी कहा गया है कि एक व्यक्ति जो प्रेम और विश्वास के साथ भग्ति सेवा में लगा हुआ है, उसे भगवान के परम व्यक्तित्व द्वारा भीतर से निर्देशित किया जाता है। वैग्यानिक पद्धती से इस ब्रमांडिया अभिव्यक्ति का अध्ययन करते हैं और ब्रमांडिया अभिव्यक्ति के निर्माता के रूप में भगवान के सर्वोचर अधिकार को नहीं पहचानते हैं। वे गलत निशकर्ष निकालते हैं कि भौतिक तत्वों की प्रतिक्र ग्या सद्वा सौम्यद माग रासित से होती है, जिसका अर्थ है कि सृष्टी की उत्पत्ती ब्रमांडिया अभिगत्ती से पहले मौजूद थी. इसलिए भौतिक तत्व भौतिक स्विजन का कारण नहीं हो सकते. एद्यपी भौतिक तत्वों को तत्काल कारणों के रूप में स्विकार किया जाता है, अंतिम कारण स्वयम भगवान का परम व्यक्तित्व है. भगवद गीता कहती है, इसलिए भौतिक प्रकृती कृष्ण के निर्देशन में काम करती है. नास्तिक सांक्य दर्शन का निश्कर्श यह है कि क्योंकि प्रभाव इस भौतिक संसार की घटनाएं अस्थाई या भ्रामक हैं इसलिए कारण भी भ्रामक है सांक्य दार्शनिक शुन्यवाद के पक्ष में हैं, लेकिन वास्तविक तत्य यह है कि मूल कारण भगवान का परम व्यक्तित्व है और यह लौकिक अभिव्यक्ति उनकी भौतिक उर्जा का अस्थाई प्रकेटी करन है. जब इस अस्थाय अभिव्यक्ति का नाश हो जाता है तो इसका कारण आध्यात्मिक दुनिया का शाश्वत अस्तित्वर जैसा है वैसा ही बना रहता है और इसलिए आध्यात्मिक दुनिया को सनातन धाम शाश्वत निवास कहा जाता है इसलिए सांग के दार्षनिकों का निशकर्ष अमान्य है इसके बाद गौतम और कनाद के नित्रित्व वाले दार्षनिक हैं उन्होंने भौतिक तत्वों के कारण और प्रभाव का बारीकी से अध्यरन किया है और अंतता इस निश्कर्ष पर पहुंचे हैं कि परमानू स्योजन ही स्रिष्टी का मूल कारण है वर्तमान में भोतिकवादी वेग्यानिक गौतम और करनाद के पचिन्हों पर चलते हैं जिन्होंने इस सिध्धान्त को प्रतिपादित किया जिसे परमानूवाद कहा जाता है हालांकि इस सिध्धान्त का समर्थन नहीं किया जा सकता है हर चीज का मूल कारण जड़ परमानू नहीं है भगवत गीता और श्रीमत भागवत्म, साथ ही साथ वेदों में इसकी पुष्टी की गई है, जिसमें यह कहा गया है, एको नारायन आसित, सृष्टी से पहले केवल नारायन ही अस्तित्व में थे, श्रीमत भागवत्म और वेदान सूत्र भी कहते हैं कि मूल कारण समवेदन और अप्रत्यक्ष रूप से और प्रत्यक्ष रूप से इस रिष्टी के भीतर की हर चीज से परिचित है। प्रत्यक्ष रूप से इस रिष्टी के भीतर की हर चीज से परिचित है। पून, समवेदंशीर व्यक्तित्व है। निर्विशिश्वादियों का सबसे खतरनाक सिध्धान्त यह है कि जब भगवान अव्तार के रूप में आते हैं तो वे भौतिक प्रकृती के तीन गुनों द्वारा बनाए गए भौतिक शरीर को स्विकार करते हैं। इस मायावाद सिध्धान्त की भगवान चैतन्य ने सबसे अधिक आक्रामक के रूप में निंदा की है। उन्होंने कहा है कि जो कोई भगवान के व्यक्तित्व के पालोकिक शरीर को भौतिक प्रकृती से बना हुआ स्विकार करता है। वह विष्णु के चरण कमलों में सबसे बड़ा अपराद करता है। इसी तरह भगवत गीता भी कहती है कि जब भगवान का व्यक्तित्व मानव रूप में अफ्तरित होता है तो केवल मूर्क और दुष्ठी उनका उपहास करते हैं। यह वास्तव में तब हुआ जब भगवान कृष्ण, भगवान राम और भगवान चैतन्य मानव समाज के भीतर मानव के रूप में चले गए। केवल एक विशेश कार्य कर सकते हैं, उदाहरन के लिए हाथ पकर सकते हैं लेकिन देख या सुन नहीं सकते। लेकिन क्योंकि भगवान के परम व्यक्तित्व का शरीर आनंद चिनमयरस से बना है और इस प्रकार सच्छिद आनंद विग्रह है, वे अपने किसी भी अंग के साथ कुछ भी आनंद ले सकते हैं और सब कुछ कर सकते हैं। कि स्वीकृती, भौतिक के रूप में भगवान का अध्यात्मिक शरीर भगवान के सर्वोच व्यक्तित्व को बधर आत्मा के साथ समान करने की प्रवरिती से निर्धारित होता है। बधर आत्मा का भौतिक शरीर होता है। इसलिए यदि भगवान का भी एक भौतिक शरीर है तो निर्विशिश्वादी सिध्धान्त की भगवान के परम व्यक्तित्वर और जीवेक हैं और एक ही हैं को बहुत आसानी से प्रचारित किया जा सकता है। वास्तव में जब भगवान का परम व्यक्तित्वर आता है तो वो एक अभौतिक शरीर का प्रदर्शन करता है और इस प्रकार उसके बचकाने शरीर में कोई अंतर नहीं होता है। शरीर को बदलती है, वा अपने पिछले शरीर के बारे में सब कुछ भूल जाती है, लेकिन भगवत गीता से हम समझते हैं कि क्योंकि क्रिश्न का सच्छिदानन शरीर है, वे सूर्य देपता को इस बारे में निर्देश देना नहीं भूले लाखों साल पहले भगवत गीता इसलिए भगवान को पुरुशोत्तम के रूप में जाना जाता है क्योंकि वे भूतिक और आध्यात्मिक अस्तित्वर दोनों से परे हैं, वे सबी कारणों के कारण हैं, इसका मतलब है कि वे आध्यात्मिक दुनिया और भूतिक दुनिया के भी कारण हैं भगवान का सर्वोच व्यक्तित्व सर्वशक्तिमान और सर्वग्या है, इसलिए क्योंकि एक भूतिक शरीर न तो सर्वशक्तिमान और नहीं सर्वग्या हो सकता है, भगवान का शरीर निश्चित रूप से भूतिक नहीं है मायावाद सिध्धान्त की भगवान का व्यक्तित्वर इस भौतिक दुनिया में एक भौतिक शरीर के साथ आता है, किसी भी तरह से समर्थित नहीं हो सकता है यह निशकर्ष निकाला जा सकता है कि भौतिकवादी दार्षनिकों के सभी सिध्धान सपने में निशकर्ष की तरह स्थाई ग्रिमपून अस्तित्व से उत्पन होते हैं ऐसे निशकर्ष निश्चित रूप से हमें परमसत्य की ओर नहीं ले जा सकते पून सत्य को केवल भक्ती सेवा के माध्यम से महसूस किया जा सकता है जैसा कि भगवान भगवत गीता में कहते हैं भक्तिया माम अभिजानाती केवल भक्ती सेवा से ही कोई मुझे समझ सकता है श्रीर श्रीधर स्वामी ने इस संबंध में एक अच्छे श्लोग की रचना की है, जिसमें कहा गया है, मेरे प्रिय भगवान, दूसरों को जूटे तर्क और शुश कटकलों में सनलग्न होने दें, जो महान दार्शनिक सिध्धान्तों पर आधारित हों। केवल आपके पालोकिक नामों का जब करके, हे भगवान मधुपती, मुझे इस भौतिक अस्थित्व के संदूशन से मुक्थ होने दें। का पुत्र कपिला, भगवान का अफ्तार है और दूसरा आधुनिक युग का नास्तिक है। नास्तिक कपिला को अक्सर देवत्व के सर्वोच व्यक्तित्व के रूप में गलत तरीके से प्रस्तुत किया जाता है। देवत्व के अफ्तार भगवान कपिल बहुत पहले, स्वायम्भूब मनु के समय में करदम मुनी के पुत्र के रूप में प्रकट हुए थे, आधुनिक युग वैवस्वत मनु का युग है। मायावाद दर्शन के अनुसार यह प्रकट संसार या भवतिक संसार, मिथ्या या माया, मिथ्या है। इसलिए वैशनव इस लौकिक अभिव्यक्ति को असत्य नहीं मानते हैं, क्योंकि भगवान के परम व्यक्तित्व ने अपने पून विस्तार के रूप में इस लौकिक अभिव्यक्ति में प्रवेश किया है और सृष्टी का कारण बना है, वैशनव दार्शनिक इस भौतिक गया है, जो कहते हैं कि जब लोग भौतिक दुनिया को भराम किया जूठा मानते हैं, यह जाने बिना की भौतिक दुनिया सरवोच भगवान की अभिविक्ति है, तो उनके त्याग का कोई मूल्य नहीं है। चूंकी भगवान का सरवोच भ्यक्तित्व हर चीज का मूल कारण है, वैशनव हर चीज को कृष्ण के साथ संबंध में देखता है, यहां तक इस भौतिक संसार में भी। ऐसे उननत ग्यान से सब कुछ आध्यात्मिक हो जाता है। सभी जीव परम भगवान के अंश हैं और गुनात्मक रूप से उनके साथ एक हैं, लेकिन अबवे जीवन की 8400-000 प्रजातियों में अलग-अलग आकार के हैं, जैसे कई अलग-अलग आभूशन निर्मित होते हैं। सोने के उसी सोत से, जिस प्रकार सोने में रुची रखने वाला सभी अलग-अलग आकार के सोने के आभूशनों को स्विकार करता है, उसी तरह एक वैशनव या अच्छी तरह से जानते हुए कि सभी जीव भगवान के सर्वोच व्यक्तित्व के समान गुन वाले हैं, सभी एक वैशनव के पास इन बधपत्वरष जीवों को पुना प्राप्त करके, उन्हें क्रिशन भावनामृत में प्रशिक्षित करके और उन्हें घर वापस भगवान के पास वापस ले जा कर भगवान के सर्वोच व्यक्तित्व की सेवा करने का परियाप्त अफसर मिलता तथे यह है कि जीवों का मन अब तीन भौतिक गुनों से उत्तेजित हो गया है और इसलिए जीव एक शरीर से दूसरे शरीर में जैसे की सपनों में देहान तरण कर रहे हैं जब उनकी चेतना कृष्ण भावनामरित में बदल जाती है तथा पी वे तुरंत कृष्ण को अपने हृदय में स्थिर कर लेते हैं और इस प्रकार मुक्ति की ओर उनका मार्ग्स पष्ठ हो जाता है सभी वेदों में भगवान और जीवों के परम व्यक्तित्व को एक ही गुंड चेतना या आध्यात्मिक बताया गया है पद्म पुरान में इसकी पुष्टी की गई है जिसमें कहा गया है कि आध्यात्मिक सत्ताएं दो प्रकार की होती हैं एक को जीव कहा जाता है और दूसरे को परम भगवान कहा जाता है भगवान ब्रम्हा से नीचे चीटी तक सभी जीव जीव हैं जबकि भगवान परम चतुर्भुज विष्णू या जनार्दन है सक्ति से कहा जाए तो आत्मा शब्द केवल पून पुरुशोत्तम भगवान के लिए ही लागू किया जा सकता है लेकिन क्योंकि जीव उनके अंश हैं कभी कभी आत्मा शब्द उनके लिए भी लागू होता है इसलिए जीवों को जीवात्मा कहा जाता है और सर्वोच भगवान को परमात्मा कहा जाता है परमात्मा और जीवात्मा दोनों ही इस भौतिक संसार के भीतर हैं और इसलिए इस भौतिक संसार का उद्देश इंद्रियत्रिप्ति के अलावा अन्य है इंद्रियत्रिप्ती के जीवन की अवधारणा भ्रम है लेकिन जीवात्मा द्वारा पर्मात्मा की सेवा की अवधारणा यहां तक कि इस भहतिक संसार में भी भ्रमपून नहीं है एक कृष्ण भावनाभावित व्यक्ती इस तथ्य से पूरी तरह अवगत होता है और इस प्रकार वह इस भौतिक संसार को मिथ्या नहीं मानता बलकि दिव्य सेवा की वास्तविक्ता में कार्य करता है इसलिए भक्त इस भौतिक दुनिया में हर चीज को भगवान की सेवा करने के अवसर के रूप में देखता है वह भौतिक के रूप में किसी भी चीज को अस्विकार नहीं करता है बलकि भगवान की सेवा में सब कुछ लगाता है इस प्रकार एक भक्त हमेशा पालोकिक स्थिती में रहता है और वह जो कुछ भी उप्योग करता है वह भगवान की सेवा में उप्योग किये जाने से आध्यात्मिक रूप से शुध हो जाता है श्रीधर स्वामी ने इस संबंध में एक अच्छे श्लोग की रचना की है मैं भगवान के परम व्यक्तित्व की पूजा करता हूँ जो हमेशा इस भौतिक दुनिया के भीतर भी वास्तविक्ता के रूप में प्रकट होते हैं जिसे कुछ लोग जूठा मानते हैं इस भौतिक जगत के मिध्यात्व की धारना ज्यान के अभाव के कारण है किन्तु कृ व्यक्ति प्रतेक वस्तु में भगवान को देखता है यह वैदिक सूत्र सर्वंखल विदम ब्रह्म की वास्तविक अनुभूती है सबकुछ ब्रह्म है साकार वेदों ने जारी रखा प्रिय भगवान कम बुद्धिमान पुरुष आत्म साक्षातकार के अन्य तरीकों को अ ऐसा की वेदों में कहा गया है एको बहुनाम यो विद्धाती कामान इसलिए आपका प्रभुत्व सभी जीवों देपताओं मनुष्यों और जानवरों का समर्थक और अनुरक्षक है सब आपके द्वारा समर्थित हैं और आप सभी के हृदय में भी स्थित हैं दूसरे भगवान के व्यक्तित्व को बल की अन्य सभी को भी संतुष्ट करता है क्योंकि हर कोई उनके द्वारा अनुरक्षित और समर्थित है क्योंकि एक भक्त पून पुरुशोत्तम भगवान के सर्वव्यापी लक्षन को समझता है वह सबसे व्यभारिक परोपकारी और परोप उसकी चेतना कृष्ण भावनामृत में रूपान तरित हो जाती है और भले ही वह भगवान के पास वापस न जाए, भले ही वह किसी अन्य भौतिक शरीर में देहान तरित हो जाए, उसे डरने की कोई बात नहीं है। भले ही एक भक्त एक जन्द में फिसल जाता है, उसकी कृष्ण चेतना की निरंतर्ता उसे आगे और आगे बढ़ाती है, जब तक कि वह भगवान के पास वापस नहीं जाता है। भक्ती सेवा की शक्ती इतनी महान है कि एक शुध भक्त अग्यान के सागर को पार करने पर अपने पालोकिक निर्देश द्वारा किसी अन्यव्यक्ति को विद्यूती कृत कर सकता है। एक शुध भक्त का अपने शिश को निर्देश भी बहुत सरल होता है। भगवान के शुध भक्त के पद्चिन्हों पर चलने में किसी को कोई कठिनाई महसूस नहीं होती। जो कोई भी भगवान ब्रमहा, भगवान शिव, कुमारों, मनुग, कपिल, राजा प्रहलाद, राजा जनक, शुकदेव गोस्वामी, यमराज और उनके शिश्यों जैसे मान्यता प्राप भक्तों के नक्षे कदम पर चलता है, बड़ी आसानी से मुक्ति का द्वार खोल द देता है, दूसरी ओर, जो भक्त नहीं है लेकिन ग्यान, योग और कर्म जैसे आत्मसाक्षातकार की अनिश्चित प्रक्रियाओं में लगे हुए हैं, उन्हें अभी भी दूशित समझा जाता है, ऐसे दूशित व्यक्ति, हाला कि स्पष्ट रूप से आत्मसाक्षातकार मे उन्नत होते हैं, वे स्वयम को भी मुक्त नहीं कर सकते हैं, जो उनका अनुसरन करते हैं उनकी तो बात ही क्या, ऐसे अभक्तों की तुलना जंजीरों में जकड़े पश्वों से की जाती है, क्योंकि वे एक विशेश प्रकार की आस्था की अपचारिक ताओं के अधिकार क् क्रिशन ने अर्जुन को सलाह दी थी, व्यक्ति को वेदों में निर्धारित कर्तवियों के अधिकार क्षेत्र से परे जाना होगा और क्रिशन भावनामृत भक्ती सेवा को अपनाना होगा। भक्त इसलिए वास्तविक ब्रह्मचारी हैं क्योंकि उनकी गतिविधियां हमेशा क्रिशन भावनामृत भक्तिमय सेवा में होती हैं। उस जानवर से की जाती है जिसे उसके मालिक ने जनजीर से बांध दिया है। सभी धर्मों का उद्देश य इश्वर को समझना और भगवान के प्रती अपने सुप्ट प्रेम को विक्सित करना है। यदि कोई केबल धार्मिक सूत्रों और अप्चारिक ताओं से जुड़ा रहता है लेकिन भगवान के प्रेम के पद तक नहीं पहुंचता है तो उसे एक जनजीर वाला जानवर माना जाता है। दूसरे शब्दों में यदि कोई कृष्ण भावनामरित में नहीं है तो वह भौतिक अस्तित्व के कलमश से मुक्ती का पात्र नहीं है। लगन होने दे की कौन सबसे अच्छा है। लेकिन यह एक तथ्य है कि जब तक कोई कृष्ण भावना भावित नहीं होता है, जब तक वह भक्ती सेवा में सनलगन नहीं होता है और जब तक उस पर पूर्ण पुरुशोत्तम भगवान की दया नहीं होती है, वह इस भौतिक म महासागर को पार नहीं कर सकता है। एक बुद्धिमान व्यक्ति इसलिए सबी रूरिबद विचारों को त्याग देता है और वास्तविक मुक्ती के लिए क्रिश्ण भावनामरित आंदोलन में शामिल हो जाता है। इसलिए आप सबसे पुराने और सर्वोचक भ्यक्तित्व हैं। इसी प्रकार, वेदों के एक अन्य भाग में कहा गया है, तुम्हे कुछ नहीं करना है। आप अपने ग्यान और सामर्थे में इतने परिपून हैं कि आपकी इच्छा मात्र से सब कुछ प्रकट हो जाता है आपके बराबर या आप से बड़ा कोई नहीं है और हर कोई आपके शाश्वत सेवक के रूप में कार्य करता है इस प्रकार वैदिक कथन इस बात की पुष्टी करते हैं कि निरपेक्ष के न पैर हैं, ना हाथ हैं, ना आखे हैं, ना कान हैं और नहीं मन हैं और फिर भी वह अपनी शक्तियों के माध्यम से कार्य कर सकता है और सभी जीवों की आवशक्ताओं को पूरा कर सकता है जैसा कि भगवत गीता में कहा गया है उनके हाथ और पैर हर जगा हैं क्योंकि वे सर्वग्यापी हैं सभी जीवों के हाथ, पैर, कान और आखें जीव के हृदय में बैठे परमात्मा की दिशा में कार्य कर रहे हैं और चल रहे हैं जब तक परमात्मा उपस्थित ना हो, तब तक हाथों और पैरों का सक्रिय रहना संभव नहीं है भगवान का परम व्यक्तित्व इतना महान, स्वतंत्र और पून है कि बिना आख, पैरिया कान के भी, वह अपनी गतिविधियों के लिए दूसरों पर निर्भर नहीं है इसके विप्रीत, आन्य लोग अपनी विभिन ग्यानिंद्रियों की गतिविधियों के लिए उन पर निर्भर है जब तक जीब परमात्मा से प्रेरित और निर्देशित नहीं होता, तब तक वह कार्य नहीं कर सकता तथे यह है कि परमसत्य ही परमपुरुष है, लेकिन चूंकी वे अपनी विभिन शक्तियों के माध्यम से कार्य करते हैं जिनहें स्थूल भोतिकवादियों के लिए देखना असंभव है, भोतिकवादी उन्हें अवैक्तिक के रूप में स्वीकार करते हैं उदाहरन के लिए कोई एक फूल की पेंटिंग में व्यक्तिगत कलात्मक काम देख सकता है और कोई यह समझ सकता है कि रंग समायोजन, आकार और इसी तरह एक कलाकार के सूपशम ध्यान की मानकी है विभिन खिले हुए फूलों की पेंटिंग में कलाकार का काम सपश्ट रूप से प्रदर्शित होता है लेकिन स्थूल भोतिकवादी, प्रकृती में खिले वास्तविक फूलों जैसे कलात्मक अभिव्यक्तियों में भगवान के हाथ को देखे बिना, निशकर्ष निकालता है कि परम सत्य अव्यक्तिक है वास्तव में, निर्पेक्ष सत्ता व्यक्तिगत है, लेकिन वस्वतंत्र है उन्हें फूलों को पेंट करने के लिए व्यक्तिगत रूप से ब्रश और रंग लेने की आवशक्ता नहीं होती है क्योंकि उनकी शक्तियां इतनी आश्चर्य जनक रूप से कार्य करती हैं कि ऐसा प्रतीत होता है जैसे बिना किसी कलाकार की सहायता के फूल अस्तित्व में आये हो परम सत्य का निराकार द्रिष्टिकों कम बुद्धिमान पुरुषों द्वारा स्विकार किया जाता है क्योंकि जब तक कोई भगवान की सेवा में नहीं लगा रहता है तब तक वह यह नहीं समझ सकता कि सर्वोच कैसे कार्य कर रहा है वह भगवान के नाम को भी नहीं जान सकता भगवान की गतिविधियों और व्यक्तिगत विशेष्टाओं के बारे में सब कुछ भख्त को केवल उसकी प्रिम्माई सेवा भावना के माध्यम से पता चलता है भगवत गीता में यह स्पश्ट रूप से कहा गया है भगवान सबही यग्यों और सबही तपस्याओं के भगवान कहते हैं सर्वलोक महिश्वरं मैं सबही ग्रहों का स्वामी हूँ तो यह भगवान के परम व्यक्तितव की स्थिती है जबकि वे गोलोक ब्रिंदावन में उपस्थित हैं और अपने शाश्वत सानिध्य में दिव्य आनंद का आनंद ले रहे हैं सहयोगी गोपियां और चरवाहे लड़के पूरी स्रिष्टी पर उनकी शक्तियां उनके निर्देशन में काम कर रही हैं उनकी शाश्वत लीलाओं को विचलित किये बिना केवल भक्ती सेवा के माध्यम से ही कोई यह समझ सकता है कि कैसे भगवान का परम व्यक्तित्व उनकी अचिंत्य शक्तियों द्वारा एक साथ अव्यक्तिक रूप से और एक व्यक्ति के रूप में कार्य करता है वो बिलकुल सर्वोच समराट की तरह कार्य करता है और कई हजार राजा और प्रमोख उसके अधीन कार्य करते हैं भगवान का सर्वोच व्यक्तित्व सर्वोच स्वतंत्र नियंत्रक व्यक्ति है और भगवान ब्रम्हा, भगवान शिव, इंद्रत, स्वर्ग के राजा, चंद्र ग्रह के राजा और सूर्य ग्रह के राजा सहित सभी देपता, उनके निर्देशन में काम करते हैं। डॉट वेद पुष्टी करते हैं कि यह भगवान के परम व्यक्तित्व के डर से है कि सूर्य चमक रहा है, हवा चल रही है और आग गर्मी वित्रित कर रही है। बहुतिक प्रकृती बहुतिक दुनिया के भीतर सभी प्रकार की चल और अचल वस्तूओं का उत्पादन करती है, लेकिन उनमें से कोई भी स्वतंत्र रूप से परम भगवान के निर्देश के बिना कार्य या निर्मान नहीं कर सकता है। वे सभी उसकी सहायक नदियों के रूप में कार्य करते हैं, बिल्कुल अधीनस्त राजाओं की तरह जो अपना वार्शिक कर समराट को देते हैं। प्रसाद के रूप में स्विकार करता है। इसलिए भगवान भगवत गीता में समझाते हैं कि उनसे बढ़कर कुछ भी नहीं है और निराकार ब्रह्मा उनकी व्यक्तिगत किरनों की अभिव्यक्ति के रूप में अधीनता में स्थित है। श्रीपाद श्रीधर स्वामी ने इस संबंध में एक अच्छे श्लोप की रचना की है। मैं भगवान के परम व्यक्तित्व को अपना सम्मान पूर्वक प्रनाम करता हूं जिनके पास कोई भौतिक इंद्रियां नहीं हैं लेकिन जिनकी दिशा और इच्छा के माध्यम से सभी भौतिक इंद्रियां काम कर रही हैं। वो सभी भोतिक इंद्रियों या ज्यान इंद्रियों की सर्वोचर शक्ती है, वो सर्वशक्ति मान है और वो हर चीज का सर्वोचर करता है, इसलिए वे सभी के लिए पूजनिय हैं, उस परम पुरुष को मैं अपना सादर प्रनाम करता हूँ, कृष्ण स्वयम भगवत गीता में घोशना करते हैं कि चूनकी वे सभी समवेदनशीर और जर्व प्राणियों से परे हैं, इसलिए उन्हें पुरुष उत्तम के रूप में जाना जाता है, जिसका अर्थ है सर्वोचर व्यक्तित्व, पुरुष का अर्थ है व्यक्ति और उत्तम का अर्थ है सर्वोचर य दिव्य एक अन्य स्थान पर भगवान कहते हैं कि जैसे वायू सर्वव्या पी आकाश में स्थित है, हर कोई उन में स्थित है और हर कोई उनके अधीन कार्य कर रहा है। दिशा, वेद साकार होते रहे, प्रिय भगवान, उन्होंने प्रार्थना की, आप सभी के लिए समान हैं, किसी विशेश प्रकार के जीव के प्रती कोई पक्षपात नहीं है। उनके आनंद या पीड़ा की स्थिती के लिए जिम्मेदार नहीं है। जैसे एक जलती हुई आग में जीवित चिंगारी। निर्दोष जीवों पर दया करते हैं। शुदभग बद्ध जीवों के हृदय में क्रिश्न भावनामृत को प्रज्वलित करता है और इस प्रकार आध्यात्मिक जगत की प्रज्वलित अगनी इस भातिक संसार में भी प्रकट हो जाती है। कुछ शिंगारी पानी पर गिरती हैं, वे तुरंत अपनी मूल प्रतिभाखो देते हैं और विलुप्त हो जाते हैं। उनकी तुलना उन जीवों से की जा सकती है जो स्थूल भोतिक वादियों के बीच जन लेते हैं, जिस स्थिती में उनकी मूल कृष्ण भावनामृत विलुप्त हो जाती है। कुछ शिंगारी जमीन पर गिरती हैं और प्रज्वलन और विलुप्त होने की स्थिती के बीच में रहती हैं। इस प्रकार कुछ जीव कृष्ण भावनामृत से रहित हैं, कुछ कृष्ण भावनामृत होने और ना होने के बीच हैं, और कुछ वास्तव में कृष्ण भावनामृत में स्थित हैं उच्छ लोकों के देवताथ भगवान ब्रम्हा, इंद्र, चंद्र, सूर्य देवता और विभिन अन्य देवताथ सभी कृष्ण भावना भावित हैं मानव समाज देवताओं और पशुओं के बीच है, और इस प्रकार कुछ मनुष्य कमोबेश कृष्ण भावना भावित हैं और कुछ पूरी तरह से भूल गए हैं कृष्ण भावनामरित, तीसरी श्रेणी के जीव, अर्थात पशू, पशू, पौधिक, पेड़ और जल्चर, पूरी तरह से कृष्ण भावनामरित को भूल गए हैं वेदों में प्रजोलित अगनी की चिंगारी के बारे में बताया गया यह उदाहरन विभिन प्रकार के जीवों की स्थिती को समझने के लिए बहुत उप्युक्त है लेकिन अन्य सभी जीवों से उपर भगवान, कृष्ण या पुरुशोत्तम का परम व्यक्तित्व है जो हमेशा सभी बहुतिक परिस्थितियों से मुक्त रहता है यह प्रश्ण उठाया जा सकता है कि जीव संयोग से जीवों की विभिन पर स्थितियों में क्यों गिरे है इस प्रश्ण का उत्तर देने के लिए हमें पहले यह समझना होगा कि जीवों पर संयोग का कोई प्रभाव नहीं हो सकता मौका निर्जीव संस्थाओं के लिए है वैदिक साहित्य के अनुसार जीवों के पास ग्यान होता है और इस प्रकार उन्हें चेतना कहा जाता है जिसका अर्थ है ग्यान में इसलिए जीवन की विभिन स्थितियों में उनकी स्थिति आकस्मिक नहीं है यह उनकी पसंद से है क्योंकि उनके पास ग्यान है भगवद गीता में भगवान कहते हैं सब कुछ त्याग दो और केवल मेरे सामने आत्मसमरपन करो भगवान के परम व्यक्तित्व को साकार करने की यह प्रक्रिया सभी के लिए खुली है लेकिन फिर भी यह विशेश जीव का विकल्प है कि वह इस प्रस्ताव को स्विकार करे या अस्विकार करे भगवद गीता के अंतिम भाग में भगवान क्रिशन बहुत स्पष्ट रूप से अर्जुन से कहते हैं मेरे प्रिय अर्जुन अब मैंने तुमसे सब कुछ कह दिया है अब आप इसे स्विकार करना या न करना चुन सकते हैं इसी तरह जीव जो इस भौतिक दुनिया में आ गए हैं उन्होंने इस भौतिक दुनिया का आनंद लेने के लिए अपनी पसंद बनाई है ऐसा नहीं है कि कृष्ण ने उन्हें इस दुनिया में भेजा था भौतिक संसार का निर्मान उन जीवों के आनंद के लिए किया गया था जो स्वयम परम भोक्ता बनने के लिए भगवान की शाश्वत सेवा को छोड़ना चाहते थे वैशनव दर्शन के अनुसार जब कोई जीव अपनी इंद्रियों को त्रिप्त करना चाहता है और भगवान की सेवा को भूल जाता है तो उसे भौतिक जगत में अपनी इच्छा के अनुसार स्वतंत्र रूप से कार्य करने के लिए स्थान दिया जाता है और इसलिए वह जीवन की एक ऐसी स्थिती बनाता है जिसमें वह या तो आनंद लेता है या पीडित होता है हमें निश्चित रूप से पता होना चाहिए कि भगवान और जीव दोनों ही नित्य ज्यानी है भगवान या जीवों के लिए कोई जन्म और मृत्यू नहीं है जब स्रिष्टी होती है तो इसका मतलब यह नहीं है कि जीवों की रचना की जाती है भगवान बध्ध जीवों को कृष्ण भावनामृत के उच्छ स्तर तक स्वयम को उपर उठाने का अफसर देने के लिए भौतिक संसार की रचना करते हैं यदि एक बध्ध आत्मा इस अफसर का लाब नहीं उठाती है तो इस भौतिक दुनिया के विगटन के बाद वह नारायन के शरीर में प्रवेश करती है और दूसरी स्रिष्टी के समय तक गहरी नींद में रहती है इस संबंध में वर्षा रितु का उदाहरन अत्यंत उप्यूप्त है मौसमी वर्षा को स्रिष्टी के कारक के रूप में लिया जा सकता है क्योंकि वर्षा के बाद गीले खेत विभिन प्रकार की वनस्पतियों को उगाने के लिए अनुकूल होते हैं इसी प्रकार जैसे ही भौतिक प्रकृती पर भगवान की द्रिष्टी से स्रिष्टी होती है तुरंत जीव अपनी अलग-अलग जीवित स्थितियों में प्रकट हो जाते हैं जैसे विभिन प्रकार के जीव वर्शा के बाद वनस्पती बढ़ती है वर्शा एक है लेकिन विभिन पौधों का निर्मान अलग-अलग है बारिष पूरे खेत में समान रूप से गिरती है लेकिन लगाये गए बीजों के अनुसार अलग-अलग पौधे अलग-अलग आकार और रूपों में उपते है ہیں। उसी प्रकार हमारी इच्छाओν के बीज भी विविध हैं। प्रतेक जीव की एक अलग प्रकार की इच्छा होती है और वो इच्छा बीज है जो एक निश्चित प्रकार के शरीर में उसकी वृध्धी का कारण बनत प्रप्षपाति है कि हमारी पापी इच्छा यह है कि हम परम भगवान के सामने आत्मसमरपन न करें। इसलिए भगवान भगवत गीता में कहते हैं। पुरुषोत्तम भगवान पुरुषोत्तम केवल उन्हें उनकी इच्छाओं के अनुसार कार्य करने का अफसर देते हैं। इसलिए जीव भगवान द्वारा दी गई सुविधा का लाब उठा कर कार्य करते हैं। उसी समय जीव भगवान के पालोकिक शरीर से पैदा होते हैं भगवान और जीवों के बीच इस संबंध को वैदिक साहित्य में समझाया गया है जिसमें यह कहा गया है कि सरवोच भगवान अपने सभी बच्चों का पालन पोशन करते हैं जो कुछ भी वे चाहते हैं उन्हें देते हैं इसी तरह भगवद गीता में भगवान कहते हैं मैं सभी जीवों का बीच देने वाला पिता हूँ यह समझना बहुत आसान है कि पिता बच्चों को जन्द देता है लेकिन बच्चे अपनी इच्छा के अनुसार कार्य करते हैं इसलिए पिता कभी भी अपने बच्चों के अलग-अलग भविश्य के लिए जिम्मेदार नहीं होता है प्रतेग बच्चा पिता की संपत्ती और शिक्षा का लाब उठा सकता है लेकिन भले ही विरासत और शिक्षा सभी बच्चों के लिए समान हो अपनी अलग-अलग इच्छाओं से प्रतेग बच्चा एक अलग जीवन बनाता है और इस तरह पीरित या आनंद लेता है इसी तरह भगवत गीता के निर्देश सभी के लिए समान है सभी को परम भगवान के प्रती समर्पन करना चाहिए और वे एक का प्रभार लेंगे और पापी प्रतिक्रियाओं से उसकी रक्षा करेंगे भगवान की रचना में रहने की सुविधाएं सभी जीवों को समान रूप से प्रदान की जाती है जमीन पर, पानी में या आकाश में जो कुछ भी है वो सभी जीवों को समान रूप से दिया जाता है चुनकि सभी जीव परमेश्वर के पुत्र हैं, हर कोई भगवान द्वारा दी गई भौतिक सुविधाओं का आनंद ले सकता है लेकिन अभागे जीव आपस में लड़कर जीवन की प्रतिकूल परिस्थितियों का निर्मान करते हैं इस लड़ाई और अनुकूल और प्रतिकूल परिस्थितियों के निर्मान का उत्तरदायत्व जीवों का है, नकि पून पुरुशोत्तम भगवान का इसलिए यदि जीव भगवद गीता में दिये गए भगवान के निर्देशों का लाब उठाते हैं और कृष्ण भावनाम रित्विक्सित करते हैं तो उनका जीवन उदाथता हो जाता है और वे भगवान के पास वापस जा सकते हैं कोई यह तर्क दे सकता है कि चूनकी यह भवतिक संसार भगवान द्वारा बनाया गया है इसलिए वे इसकी स्थिती के लिए जिम्मेदार है निश्चित रूप से वे इस भवतिक संसार के निर्मान और रखरखाव के लिए अपरत्यक्ष रूप से जिम्मेदार है लेकिन वे प्रित्वी की सतह पर जल बरसाता है लेकिन वह कभी भी सीधे प्रित्वी को स्पर्ष नहीं करता। इसी तरह भगवान भौतिक उजा पर द्रिष्टि पात करके ही इस भौतिक जगत की रचना करते हैं। इसे भगवान की लीलाओं में से एक कहा जाता है क्योंकि वे जब चाहें इस भौतिक संसार की रचना करते हैं। सित्व में लीन होने की सलाह देती है और शुन्यवादी दर्षन सभी भौतिक किस्मों को शुन्य बनाने की सलाह देता है। इन दोनों दर्षनों को मायावाद के नाम से जाना जाता है। निश्चित रूप से लौकिक अभिव्यक्ति बंध हो जाती है और शुन्य हो जाती है जब जीव नारायन के शरीर में विलीन हो जाते हैं और दूसरी स्रिष्टी तक विश्राम करते हैं और इसे एक अवेक्तिक स्थिती कहा जा सकता है लेकिन ये स्थितियां कभी भी नापति और जीवातमाओं का परमातमा के शरीर में विलएस्ताई नहीं है क्योंकि स्रिष्टी फिरसे होगी और वे जीव जो अपने विकास के बिना परमातमा के शरीर में विलीन हो गए खृष्ट भावनाम्रित फिरसे इस भहतिक संसार में प्रकट होगा जब कोई दूस भगवद गीता इस तथ्य की पुष्टी करती है कि यह भौतिक संसार सदा के लिए निर्मित और नश्ट हो जाता है और जब भी भौतिक स्रिष्टी प्रकट होती है, कृष्ण चेतना से रहिद बधर आत्माएं बार बार वापस आती हैं। वे नीचे आश्रे नहीं लेते हैं, क्योंकि वे कम हैं। बुद्धिमान, ये शुन्यवादी और निर्विशेश्वादी विभिन प्रकार की तपस्या करते हैं, या तो निर्वान की अवस्था प्राप्त करने के लिए, जिसका अर्थ है जीवन की भौतिक स्थितियों को समा प्राप्त करना या भगवान के शरीर में विलीन होकर एक अतव प्राप्त करना। वे सभी फिर से नीचे गिर जाते हैं क्योंकि वे प्रभू के चरण कमलों की उपेक्षा करते हैं। चैतन्य चरितामृत में लेखक, कृष्णदास कविराज गोस्वामी ने सभी वैदिक स परम व्यक्तित्व के नियंत्रन में है, हर कोई भगवान के सर्वोच व्यक्तित्व के अधीन सेवा कर रहा है और हर कोई भगवान के परम व्यक्तित्व से डरता है। उन्हीं के भए से ही क्रियाएं सही धंग से क्रियानवित होती हैं। सभी की स्थिती परम भगवान के अ कम उचाई पर उर रहे हैं और कुछ और भी कम उचाई पर उर रहे हैं। अलग-अलग पक्षी अपनी अपनी क्षमता के अनुसार अलग-अलग स्थिती में उर रहे हैं लेकिन आकाश का इस क्षमता से कोई लेना देना नहीं है। भगवद गीता में भगवान पुष्टी करते हैं कि वे विभिन जीवों को उनके समर्पन के अनुपात में विभिन पद प्रदान करते हैं। भगवान के व्यक्तित्व द्वारा जीवों को दिया जाने वाला या अनुपातिक पुरसकार पक्षपात नहीं है। नहीं देखा है। सब अपने अपने सामर्थे के अनुसार भगवान को देख रहे हैं। अंतर केवल इतना है कि आस्तिक भगवान को परम व्यक्तित्व सबसे प्रियक क्रिश्म के रूप में देखता है और नास्तिक परम सत्य को परम मृत्यू के रूप में देखता है। साका एक वचन नित्य या परम भगवान नियंत्रक हैं, जबकि बहुवचन नित्य नियंत्रित हैं. व्यक्तिगत नियंत्रित जीव शरीर के भीतर निवास करता है, और सर्वोच नियंत्रक परमात्मा के रूप में भी वहां मौझूद है, लेकिन परमात्मा व्यक्तिगत आत्मा क देहांतरन करता है और अपने पिछले कर्मों के प्रभावों का आनंद लेता है या भुगतता है, कभी-कभी जीवन के उच्छ स्तर पर पदोनत किया जाता है और कभी-कभी निम्स्तर पर गिराया जाता है। इसलिए यह सिध्धान्त की परमात्मा और जीवात्मा समान हैं, एक दूशित निशकर्ष है और कोई भी समझदार व्यक्ति इसे स्विकार नहीं करता है, बलकि सर्वोचर शाषवत और अधीनस्ट शाषवत के बीच के अंतर को समझने की कोशिश करनी चाहिए। का मूल, आध्यात्मिक रूप एक बाल की नोक के आकार का दस हजारवा भाग है। यह भी कहा गया है कि आत्मा सबसे बड़ी से बड़ी और सबसे चोटी से चोटी है। व्यक्तिगत जीव, जो ईश्वर के शाषवत अंश हैं, उससे चोटे हैं। सबसे चोटा, अपनी भौतिक इंद्रियों से हम न तो परमात्मा को देख सकते हैं, जो महांतम से बड़ा है, नहीं व्यक्तिगत आत्मा को, जो सबसे चोटे से चोटा है। वैदिक साहित्य के आधिकारिक स्रोतों से हमें उसे समझना होगा जो महांतम से भी बड़ा है और जो सबसे चोटे से भी चोटा है। वैदिक साहित्य में कहा गया है कि परमात्मा प्रत्येक जीव के शरीर के हृदय के भीतर वैठा है और अंगूठे जितना बड़ा है। वैदिक साहित्य में यह कहा जाता है कि भगवान के परम व्यक्तित्व ने भौतिक प्रकृती किया और फिर वे बाहर आ गए। एक महिला पहले एक पुरुष द्वारा गर्भवती होती है और फिर एक बच्चा पैदा होता है। इस प्रकार स्त्री द्वारा उत्पन संतान पुरुष का अभिन अंग है। इसी तरह जीव सपश्ट रूप से भौतिक प्रकृती द्वारा उत्पन होते हैं लेकिन स्वतंत्र रूप से नहीं। यह परम पिता द्वारा भौतिक प्रकृती के गर्भाधान के कारण है कि जीव मौजूद है। इसलिए यह तर्क की व्यक्तिगत जीव पर मात्मा के अंच नहीं है, टिक नहीं सकता। उदाहरन के लिए शरीर के विभिन भागों को संपून के बराबर नहीं लिया जा सकता है, बलकि पूरा शरीर विभिन अंगों का नियंत्रक है। इसलिए कोई भी समझदार व्यक्ति इस सिध्धान्त को स्विकार नहीं करेगा कि परमात्मा और जीवात्मा एक ही श्रेणी होते हैं और जीव हमेशा परमात्मा के अधीन होता है। यही वेदों का निशकर्ष है। इस संबंध में प्रयोक्त महत्वपून शब्द यान माया या सिने माया है। संस्कृत व्यकरन में माया शब्द का प्रयोग परिवर्तन के अर्थ में और बहुतायत के अर्थ में भ परिवर्तंत जीवात्मा के पास कभी भी ठीक उसी अनुपात में कुछ नहीं होता, जिस अनुपात में भगवान का परम व्यक्तित्व होता है। इसलिए इसमायाद प्रत्याई का उप्योग यह अर्थ करने के लिए नहीं किया जासकता है की प्रत्येक जीव मातरात्मक रू परम भगवान और जीवों की आध्यात्मिक एक्ता को कभी भी एक रूपता के रूप में स्वीकार नहीं किया जाना चाहिए। निर्विशिश्वादी सिध्धान्त यह है कि स्वयम ब्रह्म ने विभिन प्रकार के शरीरों को स्वीकार किया है और यह उनकी लिलाया शगल है। निर्विश्वादी बंद हो जाती है तो सभी अलग-अलग शरीर या ब्रह्म के विस्तार स्वचालित रूप से एक हो जाते हैं। अगली सहस्राबदी में इस सिध्धान्त के अनुसार ब्रह्म फिर से विभिन शारीरिक रूपों में विस्तार करता है। लेकिन इसे स्विकार नहीं किया जा सकता। वेदान सूत्र से हम समझते हैं कि ब्रहम स्वभाव से आनंद मैं है। इसलिए वो अपने आपको एक ऐसे शरीर में नहीं बदल सकता है जो इतनी दर्धनाक स्थितियों के अधीन हो। वास्तव में जीवात्माय ब्रहम के अतिसू यह भौतिक संसार धुए के समान है और आध्यात्मिक संसार एक प्रज्वलित अगनी के समान है। माया भी उर्जा से प्रभावित होने पर असंखे जीव आध्यात्मिक दुनिया से भौतिक दुनिया में नीचे गिरने के लिए प्रवरित होते हैं और जीव के लिए फिर स स्विकार नहीं किया जा सकता, क्योंकि भौतिक प्रकृती और पूर्ण पुरुषोत्तम भगवान दोनों शाश्वत रूप से विद्यमान है, ना तो भौतिक प्रकृती और नहीं पूर्ण पुरुषोत्तम भगवान का जन्म हो सकता है, सर्वोच भगवान को अज या जन्म दे सकें। लेकिन वैदिक साहित्य में यह स्विकार किया गया है कि जिस तरह हवा के संपर्क में पानी कभी-कभी असंख्य बुल-बुले प्रस्तुत करता है, इसलिए भौतिक प्रकृती और परम पुरुष का सयोजन इस भौतिक संसार के भीतर जीवों की उपस्थिती का का बनता है। जैसे पानी में बुल-बुले विभिन आकारों में प्रकट होते हैं, वैसे ही जीव भी भौतिक संसार में विभिन आकारों और स्थितियों में प्रकट होते हैं, जो भौतिक प्रकृती के गुनों से प्रभावित होते हैं। इसलिए यह निशकर्ष निकालना अ इसलिए यह कहा जाता है, अनादी कर्म, ऐसे भौतिक अस्तित्व का कारण अप्राप्य है। कोई नहीं जानता, जब भौतिक जीवन शुरू हुआ, लेकिन यह एक तत्य है कि इसकी शुरुआत का एक बिंदू है क्योंकि मूल रूप से प्रत्य एक जीव एक आध्यात्मिक चिंगारी है। जैसे आग से एक चिंगारी के जमीन पर गिरने का एक प्रारंब होता है, उसी प्रकार एक जीव का इस भौतिक संसार में आना एक प्रारंब होता है, लेकिन कोई नहीं कह सकता की कब। भले ही विगटन के समय सभी बद्ध जीव भगवान के आध्यात्मिक अस्तित्व में विलीन रहते हैं, जैसे की गहरी नीन में भौतिक प्रकृति पर प्रभुत्व जमाने की उनकी मूल इच्छाएं कम नहीं होती है, वे उनहीं इच्छाओं को पूरा करने के लिए बाहर पीता है, तो कोई यह नहीं पहचान सकता कि किस प्रकार के फूल से किस प्रकार का शेहद एकत्र किया गया है, लेकिन शेहद का स्वादिष्ट स्वाद यह मानता है कि शेहद एक रूप नहीं है बलकि विभिन स्वादों का सेयोजन है, एक अन्य उदाहरन यह है कि यदिप विभिन प्रकार के शरीरों का विघटन शामिल है लेकिन जीव उनके विभिन स्वादों के साथ भौतिक दुनिया के एक और प्रकट होने तक व्यक्तिगत रूप से ब्रहम में दूबे रहते हैं। विलीन हो जाते हैं, तब भी परम भगवान के साथ उनके व्यक्तिगत स्वाद का अस्तित्व बना रहता है। जब मानव जीवन के रूप में उननत होते हैं, तो वे पुरुशों के एक विशेश वर्ग या एक विशेश राष्ट्रिया जाती या तथाकति धर्म के साथ पहचान करते हैं, अपने वास्तविक को भूल जाते हैं। आपकी प्रभुता के शाश्वत सेवकों के रूप में पहचान, जीवन की इस दोशपून अवधारना के कारण वे बार-बार जन्म और मृत्यू के दौर से गुजर रहे हैं। उनमें से कई लाखों में से, यदि कोई शुद्ध भक्तों की संगती करके परियाप्ध बुद्धिमान हो जाता है, तो वो कृष्ण भावनामृत की समझ में आ जाता है और भौतिक भ्रम के अधिकारक्षेत्र से बाहर आ जाता है। दूसरे शब्दों में केवल परम भगवान, भगवान के व्यक्तित्वर, बधर आत्माओं को बार बार जन्म और मृतियू के चक्र से मुप्त कर सकते हैं। कहा गया है कि सभी भौतिक गतिविदी भगवान के सरवोच व्यक्तित्वर, कृष्ण के निर्देशन में चल रही है। वेज जारी रखते हैं, भौतिक अस्तित्व की सभी स्थितियां उन लोगों के लिए विरोधी तत्व हैं जो आपके प्रती समर्पित नहीं हैं। लेकिन जो समर्पित आत्माएं हैं और पून कृष्ण भावना मृत में हैं, उनके लिए ये चीजे भए का सोत नहीं हो सकती हैं। जब भगवान नरसिंगदेव प्रकट हुए, तो प्रहलाद महाराज उन से कभी भयबीत नहीं हुए, जबकि उनके नास्तिक पिता को तुरंथी मृत्यू का सामना करना पड़ा और वे मारे गए। इसलिए, यद्यपी भगवान नरसिंगदेव हिरन्यक शिपू जैसे नास्तिक के लिए मृत्यू के रूप में प्रकट होते हैं, वे हमेशा दयालू हैं और प्रहलाद जैसे भख्तों के लिए सभी सुखों के आगार हैं। में रहते हुए मेरी विभिन पापी गतिविधियों के कारण, मैं बहुतिक प्रतिक्रियाओं की धधक्ती आग में जल रहा हूँ। मुझे लात मत मारो, क्योंकि मेरे पास आपके अलावा कोई आश्रे नहीं है। निश्कर्श यह है कि भक्ती योग या भक्ती सेवा के अलावा आत्म साक्षातकार या ईश्वर प्राप्ती की कोई भी प्रक्रिया अत्यंत कठिन है। इसलिए पून क्रिष्ण भावनामरित में भग्वान की भक्ती सेवा का आश्रे लेना ही भोतिक, बध जीवन के कलमश से मुक्त होने का एक मात तरीका है, विशेश रूप से इस युग में। जो क्रिष्ण भावनामरित में नहीं हैं वे केवल अपना समय बरबाद कर रहे हैं और उनके पास आध्यात्मिक जीवन का कोई ठोस प्रमान नहीं है। समय बरबाद करने के बजाए, वे हमेशा स्वयम को पून क्रिष्ण भावनामरित में भगवान की दिव्य प्रेम्माई सेवा में सनलग्न करते हैं। व्यक्तियों की तुलना उन व्यापारियों से की जाती है जो बिना कप्तान के जहाज पर समुद्र में जाते हैं। इसलिए अपने व्यक्तिगर प्रयासों से कोई भौतिक प्रकृती के चंगुल से मुक्त नहीं हो सकता है। व्यक्ति को एक प्रामानिक आध्यात्मिक गुरू को स्वीकार करना होता है और उसके निर्देशानुसार कार्य करना होता है। तब भौतिक स्थितियों की अज्यानता को पार करना संभव है। प्राप्त किया जा सकता है और भक्ति सेवा में यह निरंतर जुराव केवल तभी किया जा सकता है जब कोई प्रामानिक आध्यात्मिक गुरू के निर्देशन में काम करता है। इसलिए वेद निर्देश देते हैं कि भक्ती सेवा के विज्ञान को जानने के लिए व्यक्ति को स्वयम को प्रामानिक आध्यात्मिक गुरू के अधीन करना होगा प्रामानिक आध्यात्मिक गुरू वह है जो शिश्य परंपरा में भक्ती सेवा के विज्ञान को जानता है इस शिश्य परंपरा को शोत्रिय कहा जाता है शिश्य परंप्रा में आध्यात्मिक गुरू बनने वाले व्यक्ती का मुख्य लक्षन यह है कि वह भक्ती योग में सो प्रतिशत स्थिर है कभी कभी लोग एक आध्यात्मिक गुरू को स्वीकार करने की उपेक्षा करते हैं और इसके बजाए वे रहस्यवादी योग अभ्यास द्वारा आत्मस आक्षात्कार के लिए प्रयास करते हैं लेकिन विश्वामित जैसे महान योगियों द्वारा भी विफलता के कई उदाहरन है अर्जुन ने भगवद गीता में कहा है कि मन को नियंत्रित करना उतना ही अभ्याभारिक है जितना की तूफान को रोकना कभी कभी मन की तुलना मदमस्थ हाथी से की जाती है आध्यात्मिक गुरू के निर्देश का पालन किये बिना व्यक्ती मन और इंद्रियों को नियंत्रित नहीं कर सकता दूसरे शब्दों में यदी एक योग रहस्यवाद का अभ्यास करता है और एक प्रामानिक आध्यात्मिक गुरू को स्विकार नहीं करता है वह निश्चित रूप से असफल होगा वह बस अपना कीमती समय बरबाद करेगा वैदिक आदेश यह है कि किसी को भी आचार्य के मार्ग दर्शन के बिना पून ज्यान प्राप्त नहीं हो सकता है अचार्यवान पुरुशो वेद जिसने एक आचार्य को स्विकार कर लिया है वह जानता है कि क्या है परम सत्य को तरकों से नहीं समझा जा सकता जिसने पून ब्राह्मनवादी अवस्था प्राप्त कर ली है वह स्वाभाविक रूप से त्यागी हो जाता है वह भौतिक लाब के लिए प्रयास नहीं करता क्योंकि आध्यात्मिक ज्यान से वह इस निश्कर्ष पर पहुंचा है कि इस संसार में कोई कमी नहीं है भगवान के परम व्यक्तित्व द्वारा सब कुछ पर्याप्त रूप से प्रदान किया जाता है एक वास्तविक ब्राह्मन इसलिए भौतिक पूर्णता के लिए प्रयास नहीं करता है बलकि वह एक प्रामानिक आध्यात्मिक गुरू के पास उनसे आदेश स्विकार करने के लिए संपर्थ करता है एक आध्यात्मिक गुरू की योग्यता यह है कि वह ब्रह्मनिश्था है जिसका अर्थ है कि उसने अन्य सभी गतिविधियों को त्याद दिया है और अपना जीवन केवल पूरुण पुरुशोत्तम भगवान कृष्ण के लिए काम करने के लिए समर्पित कर दिया है जब एक प्रामानिक चात एक प्रामानिक आध्यात्मिक गुरू के पास जाता है तो वह विनमरता पूर्वक आध्यात्मिक गुरू से प्रार्थना करता है मेरे प्रिय भगवान, कृपया मुझे अपने छात्र के रूप में स्वीकार करें और मुझे इस तरह से प्रशिक्षित करें कि मैं अन्य सभी प्रक्रियाओं को छोड़ने में सक्षम हो जाओं। प्राप्त करने में जूटे तरीके से सनलग्न होते हैं लेकिन यह शनिक और भ्रम हैं। प्राप्त करने लगता है तब हम संतुष्ट हो सकते हैं। पून क्रिशन भावनामरित में संभव है। साकार वेद ने जारी रखा प्रिय भगवान आप सच्चिद आनंद विग्रह हैं। ज्यान का सदा आनंद रूप और क्योंकि जीव आपके व्यक्तित्व के अंश हैं। उनके अस्तित्व की प्राकृतिक स्थिती पूरी तरह से जागरूख होना है। आप में से इस भौतिक संसार में जिस किसी ने भी इस तरह की क्रिशन भावनामरित विक्सित की है। उसे अब भौतिक वादी जीवन शैली में कोई दिल्चस्पी नहीं है। एक क्रिशन भावनाभावित प्रानी पारिवारिक जीवन में रुची नहीं रखता, जहां इंद्रियत रिप्ती के लिए कुछ रियायत होती है। दूसरे शब्दों में, उसे अब इंद्रियत रिप्ती में कोई दिल्चस्पी नहीं है। मानभ जीवन की पूर्णता ज्यान और त्याग पर आधारित है, लेकिन ग्रिहस्त जीवन में रहते हुए ज्यान और त्याग की अवस्था तक पहुंचने का प्रयास करना बहुत कठिन है। क्रिशन भावनाभावित व्यक्ती इसलिए भक्तों की संगती या पवित्र तीरत स्थानों की शरण लेते हैं। करने के लिए कहा, तो उन्होंने अपने पिता को उत्तर दिया, एक भातिकवादी व्यक्ती के लिए जो अस्थाई और सापेक्ष सत्यों में लगे रहने के कारण हमेशा चिंताओं से भरा रहता है, सबसे अच्छा तरीका है पारिवारिक जीवन के अंधे कुए को त्याग और इस प्रकारवे स्वयं में अपने अनुयायों और भक्तों के लिए मुक्ती का स्रोथ बन जाते हैं, एक कृष्न भावनाभावित व्यक्ती आध्यात्मिक रूप से पूरी तरह से विध्योती कृत हो जाता है, और इसलिए जो कोई भी ऐसे शुधर भक्त को चूता है य शिक्षा, सौंदर्य और धन हैं, लेकिन यद्यपी भगवान के एक भक्त के पास ये चारों भौतिक एश्वर्य हो सकते हैं, वो कभी भी इस तरह के भेदों के अभिमान से दूर नहीं होता है। भगवान के महान भक्त दुनिया भर में एक तीरत से दूसरे स्थान की आत्रा करते हैं, और अपने रास्ते में वे कई बधर आत्माओं से मिलते हैं और उनकी संगती और पालो की ज्यान के वित्रन से उनका उद्धार करते हैं। जहां क्रिष्ण के भक्त इकठा होते हैं। ऐसी संगती से लोग क्रिष्ण भावनामरित में अधिक से अधिक विक्सित हो सकते हैं। इसे अध्यात्मवादियों के पास अपने दर्शन की वैधता स्थापित करने के लिए अलग-अलग तर्क हैं। वस्तुतव भातिक संसार सत्य और असत्य दोनों साथ साथ है। यह सत्य है क्योंकि सबकुछ परम निर्पेक्ष सत्य का विस्तार है और यह असत्य है क्योंकि भातिक संसार का अस्तित्व अस्थाई है। यह बनाया जाता है और यह नश्ठ हो जाता है। अपने अस्तित्व की विभिन स्थितियों के कारण, ब्रहमांडिया अभिव्यक्ति की कोई निश्चित स्थिती नहीं है, जो लोग इस भौतिक दुनिया को जूठा मानने की वकालत करते हैं, वे आम तोर पर मैकसिम ब्रहमा सत्यम जगन मिथ्या से जाने जाते हैं। एक मिठी का पानी का घड़ा तूट जाने के बाद एक कटोरे या थाली में बदल सकता है, लेकिन या तो एक थाली, कटोरा या पानी के सुराही के रूप में पृत्वी का अस्तित्व बना रहता है। वही एक मात्व सत्य है। तथा पी, अन्या अध्यात्मवादियों की राय में परम सत्य से उत्पन होने वाला यह भौतिक संसार भी सत्य है। निर्विश इश्वादियों का तर्क है कि यह भ्रम है क्योंकि कभी-कभी यह पाया जाता है कि पदार्थ आत्मा से उत्पन होता है और कभी-कभी आत्मा पदार्थ से उत्पन होता है। ऐसे दार्शनिक इस तर्थ को आगे बढ़ाते हैं कि गाय का गोबर मृत पदार्थ होते हुए भी कभी कभी यह पाया जाता है कि गाय के गोबर से बिच्चु निकलते हैं इसी प्रकार मृत पदार्थ जैसे नाखून और बाल जीवित शरीर से बाहर निकलते हैं इसलिए किसी निश्चित वस्तू से बनी वस्तूएं हमेशा उस वस्तू के समान गुनवत्ता वाली नहीं होती है इस तर्थ के बलपर मायावादी दार्शनी की अहस्थापित करने का प्रयास करते हैं कि यद्यपी यह ब्रहमाण्डिय अभिव्यक्ति निश्चित रूप से परमसत्य से उत्पन है ब्रहमाण्डिय अभिव्यक्ति में सत्य होना आवश्यक नहीं है इस दृष्टिकोन के अनुसार परमसत्य ब्रह्मा को इसलिए सत्य के रूप में स्वीकार किया जाना चाहिए जबकि लौकिक अभिव्यक्ति हालां कि परमसत्य का एक उत्पाद है इसे सत्य के रूप में नहीं लिया जा सकता है मायावादी दार्षनिकों का दृष्टिकों हालांकि भगवद गीता में असुरों या राक्षसों के दृष्टिकों के रूप में कहा गया है भगवान भगवद गीता में कहते हैं असत्यम अप्रतिष्थम्ते जगद अहुर अनीश्वरम अप्रासपर संभूतम के मन्यत काम है तो कम इस ब्रहमांडिया अभिव्यक्ति के बारे में असुरों का दृष्टि कोन या है कि पूरी सृष्टी जूठी है असुरों का मानना की केवल पदार्थ की परस पर क्रिया ही इसका स्रोथ है सृष्टी और इसका कोई नियंत्रक या ईश्वर नहीं है लेकिन वास्तव में यह तथ्य नहीं है भगवद गीता के साथ में अध्याय से हम समझते हैं कि पांच स्थूल तत्वत प्रित्वी, जल, अगनी, वायू और आकाश साथ ही सूक्षम तत्वत मन, बुद्धी और मिथ्या अहनकार सरवोच भगवान की आठा अलग अलग उरजाएं है इस हींता से परे, भौतिक उर्जा एक अध्यात्मिक उर्जा है, जिसे जीवों के रूप में जाना जाता है जीवों को भगवान की पराशक्ती के रूप में स्वीकार किया जाता है सम्पून लौकिक अभिव्यक्ती हीन और उच्छतर उर्जाओं का एक सेयोजन है और उर्जाओं का सोथ देवत्व का परम व्यक्तित्व है भगवान के सरवोच व्यक्तित्व में कई अलग अलग प्रकार की उर्जाएं होती है वेदों में इसकी पुष्टी की गई है परिस्य शेक्तिर विविधेव शुवतें भगवान की पालोकिक उर्जाएं भिन है और क्योंकि इस प्रकार की शक्तियां परम भगवान से निकली है वे जूटी नहीं हो सकती भगवान सदा विद्यमान है और उर्जाएं सदैव विद्यमान है कुछ उर्जा अस्थाई है कभी प्रकट और कभी अव्यक्त लेकिन इसका मतलब यह नहीं है कि इह जूटी है उदाहरन यह दिया जा सकता है कि जब कोई व्यक्ति गुस्से में होता है तो वो ऐसी चीजें करता है जो उसके जीवन की सामान्य स्थिती से अलग होती है, लेकिन यह तथ्य की क्रोध की मनोदशा प्रकट होती है और गायब हो जाती है, इसका मतलब यह नहीं है कि क्रोध की उर्जा जूठी है। इसलिए मायावादी दार्षनिकों का यह तर्ग की यह संसार मिथ्या है। वैशनफ दार्षनिकों द्वारा स्वीकार नहीं किया जाता है। भगवान स्वयम इस बात की पुष्टी करते हैं कि यह मत की इस भौतिक अभिव्यक्ति का कोई सर्वोचकारन नहीं है कि कोई ईश्वर नहीं है और यह की सब कुछ केवल पदार्थ की परस पर क्रिया का स्रिजन है, असुरों का मत है। मायावादी दार्षनिक कभी-कभी सांप और रसी के तर्ग को सामने रखते हैं। सांज के अंधेरे में कभी-कभी अग्यानतावश बंधी हुई रसी को सांप समझ लिया जाता है। लेकिन रसी को सांप समझने की गलती का मतलब यह नहीं है कि रसी या सांप जूटा है और इसलिए मायावादियों द्वारा भौतिक दुनिया की मिठ्याता को दर्शाने के लिए इस्तिमाल किया गया यह उदाहरन मान्य नहीं है। जब क इस बहुत एक दुनिया की तुलना एक मिटी के बर्तन से करते हैं. जब हम मिटी के घड़े को देखते हैं, तो वह तुरंद गायब नहीं हो जाता और किसी और चीज में बदल जाता है. यह अस्थाई हो सकता है, लेकिन पानी लाने के लिए मिटी के बर्तन का उप्योग किया जाता है और हम इसे मिटी के बर्तन के रूप में देखते रहते हैं. इसलिए, हाला कि मिटी का घड़ा अस्थाई है और मूल प्रित्वी से अलग है, हम यह नहीं कह सकते कि यह जूठा है. इसलिए हमें यह निशकर्ष निकालना चाहिए कि मिटी का घड़ा और पूरी प्र दैव विद्यमान रहते हैं. क्योंकि भौतिक स्रिष्टी उन्हीं से निकली है, हम यह नहीं कह सकते कि यह लौकिक अभिव्यक्ति किसी शुन्य का उत्पाद है. क्रिष्ण शुन्य नहीं है. जब भी हम क्रिष्ण की बात करते हैं, वे अपने रूप, गुन, नाम, के साथ उपस्थित होते हैं. इसलिए, क्रिष्ण व्यक्तिक नहीं है. प्रत्येक वस्तु का मूल कारण न तो शुन्य है और नहीं निराकार, अपितु परम पुरुष है. राक्षस कह सकते हैं कि यह भौतिक स्रिष्टी अनीश्वर है, बिना किसी नियंत्र की आईश्वर इसी प्रकार, यह तर्क की बिच्चु गाय के गोबर से आता है, जिसका अर्थ है कि जीव पदात से आता है, भी निराधार है. गाय के गोबर से निकलने वाला बिच्चु निश्चित रूप से एक जीव है, लेकिन जीव गाय के गोबर से नहीं निकलता है. केवल जीव का शरीर की आपूर्ती भौतिक प्रकृती द्वारा की जाती है, लेकिन स्वयम जीव की आपूर्ती परमेश्वर द्वारा की जाती है। कुछ शर्टों के तहट पिता और माता जीव के लिए आवशक शरीर देते हैं। जीवात्मा अपनी विभिन इच्छाओं के अनुसार एक शरीर से दूसरे शरीर में देहान तरण करता है, जो की सूक्षम रूप में होता है। गुद्धी, मन और मिथ्या अहनकार एक शरीर से दूसरे शरीर में उसका साथ देते हैं। बहतर व्यवस्था के द्वारा एक जीव को एक निश्चित प्रकार के भौतिक शरीर के गर्ब में रखा जाता है, और फिर वह एक समान शरीर विक्सित करता है। इसलिए आत्मा पदार्थ से उत्पन नहीं होती है, यह बहतर व्यवस्था के तहट एक विशेश प्रकार का शरीर धारन करता है। कोई प्रशन नहीं हो सकता। तथा कथित जन्म और मृत्यू भौतिक शरीर के कारण होते हैं। इसी तरह यह बहतर शरीर हाला की अस्थाई है, इसका एक विशेश उप्योग है। स्रिष्ठी के आरम से ही जीव को विभिन प्रकार के भौतिक शरीर विक्सित करने का मौका दिया जाता है, जो उसने अनादी काल से जमाकी गई आरक्षित इच्छाओं के अनुसार किया है। मानव शरीर एक विशेश अफसर है जिसमें चेतना के विक्सित रूप का उप्योग किया जा सकता है। इस भौतिक संसार से निपटने के लिए अध्यात्मवादियों को दो सूत्र दिये हैं। जब एक वैशनव जीवन के भौतिकवादी तरीके को त्याग देता है और सन्यास लेता है तो यह भौतिक दुनिया की मिध्याता की अवधारना पर नहीं बलकी भगवान की सेवा में सब कुछ संलगन करने के लिए खुद को पूरी तरह से समर्पित करने के लिए है। इसलिए श्री रूप गोस्वामी यह सूत्र देते हैं व्यक्ति को भौतिक जगत से अनासक्त होना चाहिए क्योंकि भौतिक आसकती अर्थीन है। इसलिए श्री रूप गोस्वामी ने अपने दूसरे सूत्र के साथ मायावादी सन्यासियों की आलोचना की है। इसलिए श्री रूप गोस्वामी यह सूत्र देते हैं व्यक्ति को भौतिक दूनिया के अस्थाई निर्मान का उप्योग करना जानता है। जब मिट्टी के घड़े का उप्योग गलत काम के लिए किया जाता है तो वह जूठा होता है। इसी प्रकार मानव शरीर या भौतिक संसार जब इंद्रिय थ्रिप्ती के लिए उप्योग किया जाता है जूठा होता है। लेकिन यदि मानव शरीर और भौतिक स्रिष्टी का उप्योग परमेश्वर की सेवा के लिए किया जाता है तो उनकी गतिविदिया कभी जूठी नहीं होती। इसलिए भगवद गीता में इसकी पुष्टी की गई है कि भगवान की सेवा के लिए शरीर और भौतिक संसार का थोड़ा सा भी उप्योग किसी व्यक्ती को गंभीर खत्रे से बचा सकता है। जब ठीक से उप्योग किया जाता है तो भगवान के परम व्यक्तित्व से निकलने वाली न तो श्रेश्ट और नहीं निम्न शक्तियां जूठी होती हैं। जहां तक सकॉम गतिविधियों का संबंध है वे मुख्य रूप से इंद्रियत्रिप्ति के मंच पर आधारित हैं। परतमान में कई भौतिक वैज्ञानिक चंद्र ग्रह पर जाने और फिर से वापस आने की कोशिश करके अपना समय खराब कर रहे हैं। जो लोग सकारातमक गतिविधियों में लगे हुए हैं उन्हें वेदों द्वारा अंध परंपरा या वैदिक कर्मकांडों के अंध अन्यायों के रूप में वर्नित किया गया है। एध्यपी वेदों में ऐसे समारोहों का निश्चित रूप से उलेक किया गया है, वे पुरुषों के बुद्धिमान वर्ग के लिए नहीं हैं। वेदिक कर्मकांडों में भाग लेते हैं और तब वे मोहगरस्थ हो जाते हैं। जब किसी के पास एक मिलियन डॉलर के करिंसी नोट होते हैं, तो उसके पास वास्तव में केवल कागजों का एक बड़ा गुच्छा होता है, लेकिन अगर वो इसका उप्योग किसी उद्धेश्य के लिए करता है, तो उसे लाब होता है। इसी प्रकार, यद्यपी यह भौतिक संसार कागज की तरह जूठा हो सकता है, इसका उचित लाबकारी उप्योग है। क्योंकि करिंसी नोट, हालां कि कागज, सरकार द्वारा जारी किये जाते हैं, उनका पूरा मूल्य होता है। इसी तरह, यह भौतिक संसार जूठा या अस्थाई हो सकता है, लेकिन क्योंकि यह परम भगवान से उत्पन है, इसका पूरा मूल्य है। वैशनव दार्शनिक इस भौतिक दुनिया के पूर्ण मूल्य को स्विकार करते हैं और जानते हैं कि इसका ठीक से उप्योग कैसे करना है, जबकि मायावादी दार्शनिक ऐसा करने में विफल रहते हैं, ठीक वैसे ही जैसे वे लोग जो एक करेंसी नोट को साधारन समझने की गलती करते हैं, उसे त्याग देते हैं और धनका उप्योग नहीं कर पाते हैं। यह भौतिक संसार भगवान की भौतिक शक्ती का विस्तार है, इसलिए यह वास्तविक है, यह मिथ्या नहीं है, जैसा कि कभी कभी सांप और रसी के उदाहरन से निशकर्ष निकाला जाता है। दुनिया का कोई अस्तित्व नहीं था, और विघटन के बाद दुनिया अप्रकट नहीं होगी। शुन्यवादी भी इस वैदिक संसकरन का लाब उठाते हैं और निशकर्ष निकालते हैं कि इस भौतिक संसार का कारण शुन्य है। लेकिन वैदिक निशेधाग्या यह नहीं कहती कि यह शुन्य है। और जब यह भंग हो जाता है तो यह उनमें विलीन हो जाता है। इसी सिध्धान्त की पुष्टी होती है। भगवद गीता में ब्रमांडिया अभिव्यक्ति अस्तित्व में आती है और फिर से विलीन हो जाती है। और विघटन के बाद यह सर्वोच भगवान के अस्तित्व में विलीन हो जाती है। यह कथन निश्चित रूप से पुष्टी करता है कि बहिरहरंग माया या बाहरी उर्जा के रूप में जानी जाने वाली विशेश उर्जा। हालां कि चंचल प्रकृती की है, परम भगवान की उर्जा है और इस तरह यह जूटी नहीं हो सकती। यह केवल असत्य प्रतीत होता है। मायावादी दार्शनिकों का निशकर्ष है कि चूंकी भौतिक प्रकृती का प्रारंब में कोई अस्तित्व नहीं है और विघटन के बाद अस्तित्व हीन है, इसलिए यह असत्य है। लेकिन मिट्टी के बरतनों और व्यंजनों के उदाहरन से वैदिक संसकरन प्रस्तुत किया जाता है। लौकिक अभिव्यक्ति चंचल और अस्ताई है इसका मतलब यह नहीं है कि यह जूठा है। मिठ्यात्व की परिभाशा वह है जिसका कभी कोई अस्तित्व नहीं था लेकिन जो केवल नाम के लिए मौजूद है उदाहरन के लिए घोरे के अंडे या खरगोश के सींग या आकाश में फूल ऐसी घटनाए हैं जो केवल नाम के लिए मौजूद हैं। ना घोरे के अंडे हैं, ना खरगोश के सींग हैं और ना आकाश में फूल उग रहे हैं। जैसा कि वेदों में घोशित किया गया है, ये दोनों पक्षी मित्र के रूप में बैठे हुए भी समान नहीं हैं। एक तो बस साक्षी है, यह पक्षी परमात्मा या परमात्मा है, और दूसरी चिडिया पेड का फल खा रही है, यही जीवात्मा है। जब ब्रमान्डिय अभिव्यक्ति होती है, तो जीवात्मा या व्यक्तिगत आत्मा अपने पिछले सकॉम कर्मों के अनुसार विभिन रूपों में सृष्टी में प्रकट होती है, और अपने वास्तविक अस्तित्व की लंबी विस्मृती के कारण, वह स्वयम को एक विश आत्मा और व्यक्तित्व के अश्वर्य कम नहीं होते हैं, हालां कि वह इस भौतिक संसार में प्रकट होते हैं, वह इस भौतिक दुनिया के सभी क्लेशों से खुद को अलग रखते हुए सभी एश्वर्य और सिद्धियों को पूर्ण रूप से बनाए रखता है, बध्ध जीवात्मा के बीच अंतर यह है कि परमात्मा या पून पुरुशोत्तम भगवान अपने प्राकृतिक एश्वर्य को बनाए रखते हैं, जिन्हें शड एश्वर्य, अश्ट सिध्धी और अश्ट गुन के रूप में जाना जाता है। जीवात्मा या है कि वे हमेशा भवतिक अस्तित्व के कलमश से अच्छुते रहते हैं। इसका उले की शोपनिशद में किया गया है अपाप विधम। जिस प्रकार सूर्य कभी किसी कलमश से दूशित नहीं होता, उसी प्रकार भगवान किसी भी पापकर्म से दूशित नहीं होते हैं। यद्यपी क्रिशन के कार्य कभी कभी अपवित्र लग सकते हैं, वे ऐसे कार्यों से कभी दूशित नहीं होते। दूसरा दिव्य गुर्णिया है कि क्रिशन कभी मरते नहीं हैं। भगवत गीता के चौथे अध्याय में वे अर्जुन को सूचित करते हैं कि इस दुनिया में उनके और अर्जुन दोनों के कई रूप थे, लेकिन वे अकेले ही ऐसी सभी गतिविदियों को याद करते हैं, अतीत, वर्तमान और भविश्य। इसका अर्थ है कि वे कभी मरता नहीं है। विस्मरन मृत्यू के कारण होता है। जैसे ही हम मरते हैं, हम अपने सूर्य भगवान, विवस्वान को सिखाई थी? इसलिए उनकी कभी मृत्यू नहीं होती, नहीं वह कभी बूरा होता है। यद्यपी कृष्ण एक परदादा थे, जब वे कुरुक शेत्र के युद्ध के मैदान में प्रकट हुए, वे एक बूरे व्यक्ति की तरह प्रकट नहीं होते, क्रिशन कभी बूक चाहता है, वे पूरी तरह से वैध है, और जो कुछ भी वत्य करता है, उसे किसी के द्वारा नहीं बदला जा सकता है। ये क्रिशन के आठ दिव्य गुन हैं, इसके अलावा, क्रिशन को योगेश्वर के नाम से जाना जाता है। उसके पास रहस्यवादी शक्तियों के सभी एश्वर्य या सुविधाएं हैं, जैसे कि अनिमा सिद्धी सबसे छोटे से भी छोटा बनने की शक्ती। ब्रह्म सहिता में कहा गया है कि कृष्ण परमानु के भीतर भी प्रवेश कर चुके हैं अंडांतरस्थ परमानु चयांतरस्थम। इसी तरह, कृष्ण, गर्भोधक्शाई विष्णू के रूप में, विशाल ब्रमांड के भीतर हैं और वे कारन महासागर में महा विष्णू के रूप में लेटे हुए हैं इतने विशाल शरीर में की जब वे सांस छोड़ते हैं तो उनके शरीर से लाखों और खर्बों ब्रमांड निकलते हैं। इसे महिमा सिध्धी कहा जाता है। कृष्ण के पास भी लगिमा की सिध्धी है, वे सबसे हलके बन सकते हैं। भगवद गीता में कहा गया है कि कृष्ण इस ब्रमांड में और पर्मानों के भीतर प्रवेश करते हैं, इसलिए सभी ग्रहवा में तैर रहे हैं. वह भारहींता की व्याख्या है. कृष्ण के पास भी प्राप्ती की पूर्णता है, वे प्राप्त कर सकते हैं. जो कुछ भी एश्वर्य पालोकिक गुनो और रहस्यवादी शक्तियों से संपन हैं. कोई साधारन जीव उनकी तुलना नहीं कर सकता. इसलिए मायावादियों का सिध्धान्त की परमात्मा और जीवात्मा समान हैं, केवल एक गलत धारना है. इसलिए निशकर्शिय है कि कृष्ण भूती मायाद्वारा प्रेरित होती है. ऐसा कहा जाता है कि माया का अंतिम जाल जीव को भगवान के परम व्यक्तित्व के बराबर बनने की कोशिश करने का निर्देश है. मायावादी दार्शनिक ईश्वर के तुल्य होने का दावा करता है, लेकिन वह इस प्रश्न का उत यह हटकल की कोई भगवान के परम व्यक्तित्व के बराबर है, पापी जीवन का एक और लक्षन है. कोई कृष्ण भावनामृत को तब तक ब्रहन नहीं कर सकता जब तक कि वह सभी पाप में गतिविधियों से पूरी तरह से मुक्त नहीं हो जाता. तथे यह है कि रूप से स्वयम को मुक्त मानते हैं और साथ ही स्वयम को पून सत्य के समान समझते हैं, उनकी बुद्धी शुधर नहीं होती है. साकार वेदों ने कहा कि यदि योगी और ज्यानी स्वयम को पापी इच्छाओं से मुक्त नहीं करते हैं, तो उनकी आत्म साक्षातकार की व इसलिए जिन लोगों ने आत्म साक्षातकार के मार्क को अपनाया है, उन्हें माया के प्रभाव से संदूशन से बचने के लिए बहुत सावधान रहना चाहिए. श्रीरूप गुस्वामी कहते हैं कि एक भक्त को सभी प्रकार की भौतिक इच्छाओं से पूरी तरह मुक्त होना चाहिए. एक भक्त को कर्म और ज्यान के परिनामों से प्रभावित नहीं होना चाहिए. व्यक्ति को केवल क्रिशन को समझना होता है और उनकी इच्छाओं को पूरा करना होता है. वो शुध भक्तिमय आवस्था है. व्यक्तिक्रित वेद ने जारी रखा रहस्यवादी योगी जिनके पास अभी भी इंद्रिय के लिए दूशित इच्छाए हैं. तुष्टिकरन अपने प्रयास में कभी सफल नहीं होते हैं, नहीं वे व्यक्ति के भ बार बार जन्म लेते रहेंगे और मौतें. ऐसे व्यक्तियों के लिए यह जीवन और अगला जीवन दोनों ही क्लेश का सोत होते हैं. ऐसे पापी व्यक्ति पहले से ही इस जीवन में क्लेश भोग रहे हैं, और क्योंकि वे आत्मसाक्षात कार में सिध्ध नहीं हैं, वे सन्यासी जीवन के व्यक्ति जिन्होंने आत्मसाक्षातकार के लिए अपना घर छोड़ दिया है। हाला कि विष्णु मंदिर के निर्मान जैसे कारियों में अपनी उर्जा लगाने का एक भक्त का प्रयास कभी व्यर्थ नहीं जाता। व्यक्ति सेवा कभी भी कर्म के नियम के अधिकार शेत्र में नहीं आती। क्रिष्ण भावनामृत का जीवन मुक्ति का जीवन है। निश्करश यह है कि एक भक्त भगवान की कृपा से इस जीवन और अगले जीवन में मुक्त होता है, जबकि कर्मी, ज्यानी और योगी कभी भी इस जीवन में या अगले जीवन में मुक्त नहीं होते हैं। साकार वेद ने आगे कहा, प्रिय भगवान, जिसने भी आपकी कृपा से आपके चरंग कमलों की महिमा को समझा है, वह भौतिक सुख और संकट के लिए कठोर है, जब तक हम भौतिक संसार में रहते हैं तब तक भौतिक कष्ट अपरिहार्य हैं, लेकिन एक भक्त ऐसे कारि के कारण अत्यदिक प्रशंसा की जाती है, और कभी-कभी उसकी आलोचना की जाती है, भले ही प्रतिकूल आलोचना का कोई कारण ना हो, हालांकि शुदभख्त हमेशा सामान्य लोगों द्वारा प्रशंसा या निंदा करने के लिए कठोर होता है, वास्तव में भक्त के कार अत्यदि भगवान के परम व्यक्तित्व द्वारा दी जाती है, इस भौत एक संसार में एक भक्त की दिव्य स्थिती शुदभख्तों की संगती में बनी रहती है, बस उसके द्वारा विभिन युगों में और विभिन अवतारों में भगवान द्वारा किये गए शांदार कारियों को सुनकर, कृष्ण भावनामृत आंदोलन इस सिध्धान्त पर आधारित है, श्रील नरोत्तम दास्थाकुर ने गाया है, मेरे प्रिय भगवान, मुझे आपकी दिव्य प्रेम्माई सेवा में लगे रहने दें, जैसा कि पिछले आचारियों ने बताया है, और भी आचार्य की स्वीकृति के बिना स्वतंत्र रूप से कुछ भी नहीं करता है। शंकर्ट के निवारन के लिए भगवान के पास जाता है। जो परम भगवान के वैज्ञानिक ज्यान से परिचित पूर्वाचारियों के पद्चिन्हों पर चलकर पूर्ण ज्यान और भक्ती के साथ कृष्ण को समझने की कोशिश करता है, वह प्रशंसनिय है। वास्तव में एक भक्त के लिए कोई प्रतिकूल परिस्थितिया नहीं होती है। यह जानते हुए कि सब कुछ भगवान की इच्छा से आ रहा है, वहर स्थिती को अनुकूल मानता है और जीवन की किसी भी स्थिती में वह केवल अपनी भक्ती सेवा का निर्वहन करने के लिए उत्साहित रहता है। इस भक्ति पून रवये को भगवद गीता में समझाया गया है, एक भक्त जीवन की विप्रीत परिस्थितियों में कभी व्यतित नहीं होता है, नहीं वह अनुकूल परिस्थितियों में अतिप्रसन होता है। भक्ती सेवा के उच्छ चरनों में एक भ भक्ती सेवा के निर्वहन के लिए वह जो भी कार्य करता है, उसे दिव्यस्तर पर समझा जाना चाहिए। इसलिए भगवान क्रिश्ण हमें निर्देश देते हैं कि एक आचार्य आलोचना से उपर है। एक नवदीक्षित भक्त को स्वयम को आचार्य के समान स्तर पर नही समझना चाहिए। यह स्वीकार किया जाना चाहिए कि आचार्य भगवान के सर्वोच व्यक्तित्व के रूप में एक ही मंच पर हैं और इस तरह ना तो क्रिश्ण और नहीं उनके प्रतीनिधी आचार्य को नवदीक्षित भक्तों द्वारा किसी भी प्रतिकूल आलोचना क अधीन होना चाहिए। इस प्रकार साकार वेदों ने भगवान के परम व्यक्तित्व की विभिन तरीकों से पूजा की। प्रार्थना द्वारा परम भगवान की पूजा करने का अर्थ है उनके पालोकिक गुनों, लीलाओं और गतिविधियों को याद करना। लेकिन भग हाला की भगवान ब्रमा, उच्छतम ग्रह, ब्रमलोक के प्रमुक देपता, और राजा इंद्र, स्वर्गिय ग्रहों के प्रमुक देपता, साथ ही साथ सूर्य और चंद्रमा जैसे ग्रहों के प्रमुक देपता, सभी बहुत गोपनिय हैं इस भोतिक दुनिया के उन्हें आपके बारे में बहुत कम जानकारी है. तब सामान्य मनुष्य और मानसिक सट्टे बाज आपके बारे में क्या जान सकते हैं? आपके प्रभुत्व के असीमित दिव्य गुनों की गणना करना किसी के लिए भी संभव नहीं है. कोई भी, यहां तक मानसिक अनुमान ल कुचित नहीं है कि आप स्वयम को नहीं जानते. यह समझना व्यभारिक है कि चून की आपके पास असीमित गुन और उरजाएं हैं और चून की आपका ग्यान भी असीमित है. इसलिए आपके ग्यान और आपकी उरजाओं के विस्तार के बीच असीमित प्रतिस पर्धा है. इसलिए दोनों ही असीमित हैं. उरजाओं का कोई अंत नहीं है और उरजाओं को समझने के ग्यान का भी कोई अंत नहीं है. इश्वर निसंदे सरवग्य है लेकिन साकार वेद कहते हैं कि स्वयम इश्वर भी अपनी शक्तियों की पूर्ण सीमा को नहीं जानते हैं. इसका स्वयम को पूरी तरह से जानता है. लेकिन फिर भी जैसे जैसे उनकी उरजा और गतिविदियां बढ़ती हैं वे उन्हें समझने के लिए अपने ग्यान में भी व्रिद्धी करते हैं. दोनों असीमित रूप से बढ़ रहे हैं और इसका कोई अंत नहीं है. इस अर्प में यह कहा जा सकता है कि स्वयम भगवान भी अपनी शक्तियों और गुनों की सीमा नहीं जानते. भगवान किस प्रकार अपनी शक्तियों और गतिविदियों के विस्तार में असीमित हैं, इसकी गणना मोटे तोर पर किसी भी समझदार और शांत जीव द्वारा की जा सकती है. वैदिक साहित्य में कहा गया है कि जब महाविष्णू अपनी योगनिद्रा में श्वास छोड़ते हैं तो असंखय ब्रहमांड निकलते हैं और जब विश्वास लेते हैं तो असंखय ब्रहमांड उनके शरीर में प्रवेश करते हैं हमें कल्पना करनी होगी कि ये ब्रमांड जो हमारे सीमित ग्यान के अनुसार असीमित रूप से विस्तारित हैं, इतने महान हैं कि स्थूल और सूक्षम तत्वर लोकिक अभिविप्ती के पांच तत्वर, अर्थात पृत्वी, जल, अगनी, वायू और आकाश के साथ साथ कु ब्रमांड के भीतर हैं, बलकि ब्रमांड को साथ परतों में ढखते हैं, प्रतेक परत दस गुना बड़ी है। पिछला वाला, इस तरह, प्रतेक ब्रमांड बहुत सुरक्षित रूप से पैक किया गया है, और अंगिनत ब्रमांड हैं। ये सभी ब्रमांड महा विश्नु के पालोकिक शरीर के असंख्य चिद्रों के भीतर तैरते हैं। ये कहा गया है कि जिस प्रकार पक्षियों के साथ हवा में धूल के परमानू और कंड तैर रहे हैं और उनकी संक्या की गणना नहीं की जा सकती है, उसी प्रकार भग्वान के दिवे शरीर के चिद्रों में असं वह भगवान होने का दावा नहीं करता है, लेकिन आत्मा और पदार्थ के बीच अंतर करते हुए भगवान को समझने की कोशिश करता है। इस तरह के सावधानी पूर्वक विवेक से कोई सपष्ट रूप से समझ सकता है कि सर्वोच आत्मा दोनों उच्छ और निम्न उर्जाओं से परे है, हालां कि उनका दोनों के साथ सीधा संबंध है। जुरते हैं और प्रभाव यह भ्रमान्डिय अभिव्यक्ति है। जब कोई इस लौकिक अभिव्यक्ति और इसके भीतर चल रही हर चीज के बारे में सही निशकर्ष पर पहुंचने के लिए पर्याप भागयशाली होता है, तो वह जानता है कि यह प्रत्यक्ष और अप्रत जब व्यक्ति ज्यान की पूर्णता प्राप्त कर लेता है, तो वह इस निशकर्ष पर पहुंचता है कि क्रिश्न या इश्वर सभी कारणों के मूल कारण है। भगवान के माप के बारे में अनुमान लगाने के बजाए चाहे वह इतना लंबा या इतना चोड़ा है या इसलिए उन्हें पूर्व जात के रूप में जाना जाता है। भगवद गीता में कहा गया है कि परंप्रा प्रनाली या शिश्य उत्तराधिकार स्वयम क्रिश्न के साथ शुरू होता है। इसी तरह यहां साकार वेदों की प्रार्थनाओं में यह समझा जाना चाहिए कि प परंप्रा प्रनाली भगवान नारायन रिशी के व्यक्तित्व के साथ शुरू होती है। हमें याद रखना चाहिए कि यह वेद स्तुति कुमार सानंदन द्वारा सुनाई गई है और वर्नन दोहराया गया है। बद्रीका श्रम में नारायन रिशी द्वारा। नारायन रि पस्या की थी। श्री नारदमुनी उनसे सुन रहे थे। तो नारायन रिशी द्वारा नारदमुनी को दिये गए बयान में जैसा कि कुमार सानंदन द्वारा वेद स्थुती के रूप में सुनाया गया है। यह समझा जाता है कि भगवान ही सरवोच हैं और अन्य सभी उनके स विभिन प्रतिभाओं और प्रवृतियों का प्रदर्शन करते हैं, इस प्रकार यह वेट स्तुती जीव और भगवान के परम व्यक्तित्व के बीच विद्यमान संबंध के बारे में मूल निर्देश है, जीव के लिए अनुभूती का सरवोच मंच भक्तिपून जीवन की प पुरान और वेदान सूत्र भगवान को पालोकिक प्रेम्माई सेवा प्रदान करना है। इस संबंध में नारायन रिशी ने एक विशेश शब्द का प्रयोग किया है रस। भक्ति सेवा में यह रस भगवान और जीव के बीच लेन देन के आदान प्रदान का माध्यम या म पूल सिध्धान्त है। वेदों में भी रस का वर्नन किया गया है रसो वैसा। सरवोच भगवान सभी सुखों के भंडार हैं पुरानों, वेदों, उपनिशदों और वेदान सूत्र सहित सभी वैदिक साहित्य जीवों को सिखाते हैं कि रस की अवस्था को कैसे प्राप्त किया जाए। भागवत्म यह भी कहता है कि महापुरान श्रीमत भागवत्म में बयान सभी वैदिक साहित्य के सार प्रस का गठन करते हैं। निगम कल्प तरोर गल्तम फलम भागवत्म वैदिक साहित्य के व्रिक्ष के पके हुए फलका सार है। हम समझते हैं कि भगवान के परम व्यक्तित्व की सांस के साथ चार वेदों का निर्मान हुआ, अर्था त्रिगवेद, यजुरवेद, साम वेद और अथर्ववेद, और महाभारत जैसे इतिहास और सभी पुरान, जो हैं विश्व का इतिहास माना जाता है। यहां यह कहा गया है कि नारद मुनी सहित ऐसे संथ शायद ही कभी भूमी पर यात्रा करते हैं, वे निरंतर अंतरिक्ष में भ्रमन करते हैं। इस प्रकार यह निश्चित है कि जीव इस भौतिक जगत में ठीक वैसे ही आते हैं जैसे एक बड़ी आग से चिंगारियां गिरती हैं। जीव कृष्ण का अनुकरन करना चाहता है और इंद्रियत्रिप्ती का आनंद लेने के लिए भौतिक प्रकृती पर प्रभुत्व स्थापित करने का प्रयास करता है, इस प्रकार वह अपनी मूद स्थिती को भूल जाता है और उसकी प्रकाशमान शक्ती उसकी आध्यात्म प्रकार वह अपने शिष्यों को बढ़ाने के लिए पूरे ब्रहमान में यात्रा करते हैं, उनका उद्देश्य यह हैं कि सभी बद्ध जीवों को उनकी मूझ चेतना या क्रिष्ण चेतना को पुनर जीवित करने के लिए शिख्षित किया जाए और इस प्रकार भौतिक ज पीवन की दैनिय स्थितियों से राहत प्राप्त की जा सके। के समय से लेकर वैदिक साहित्य के अपने अध्ययन के पूरा होने तक ब्रहमचर्य का पालन करता है। की उनका ब्रहमचर्य व्रत उतना ही वीर है जितना की क्षत्रियों का व्रत। जीवन की ब्रहमचारी प्रणाली विशेश रूप से लावप्रद है क्योंकि यह स्मृति और द्रिर्संकल्प की शक्ति को बढ़ाती है। इस संबंध में यह विशेश रूप से उलेट किया गया है क्योंकि नारद एक नैश्ठिक ब्रहमचारी थे, वे अपने आध्यात्मिक गुरू से जो कुछ भी सुनते थे उसे याद कर सकते थे और इसे कभी नहीं भूलेंगे। जो सब कुछ नित्य याद रख सकता है उसे शुती धारा कहा जाता है। अध्यात्मिक गुरू नारायन रिशी से सुनने के बाद पूरी तरह से साकार हो गए। वो सत्य में स्थापित हो गया और वो इतना खुश हो गया कि उसने नारायन रिशी से प्रार्थना की। नारद मुनी ने नारायन रिशी को कृष्ण के अफ्तार के रूप में संबोधित किया और विशेश रूप से उन्हें बधर आत्माओं के परम शुक्चिन तक के रूप में संबोधित किया भगवद गीता में कहा गया है कि भगवान कृष्ण प्रतेक सहस्राब्दी में केवल अपने भगतों को सुरक्षा देने और अभगतों का विनाश करने के लिए अव्तरित होते हैं नारायन रिशी, कृष्ण के अव्तार होने के नाते, उन्हें बधर आत्माओं के शुपचिंतक के रूप में भी संबोधित किया जाता है जैसा कि भगवद गीता में कहा गया है, हर किसी को पता होना चाहिए कि कृष्ण जैसा कोई शुपचिंतक नहीं है सभी को यह समझना चाहिए कि भगवान कृष्ण सभी के परम शुपचिंतक हैं और उन्हें उनकी शरण लेनी चाहिए इस तरह कोई पूरी तरह आश्वस्ट और संतुष्ट हो सकता है, यह जानकर कि उसके पास कोई है जो उसे सारी सुरक्षा देने में सक्षम है स्वयम कृष्ण, उनके अफ्तार और उनके पूर्ण विस्तार सभी बद्धजीवों के परम शुपचिंतक हैं, लेकिन कृष्ण राक्षसों के भी शुपचिंतक हैं, क्योंकि उन्होंने उन सभी राक्षसों का उद्धार किया जो व्रिंदावन में उन्हें मारने आये थ जब कृष्वन एक राक्षस का वद करते हैं, तो दानव को अत्यधिक लाब होता है, उतना ही जितना एक शुद्ध भक्त को भगवान द्वारा हमेशा सनरक्षित रहने से लाब होता है. नारद मुनी, अपने आध्यात्मिक गुरू, नारायन रिशी को सम्मान देने के बाद, उनके शिश्य व्यासदेव के आश्रम में गए. व्यासदेव द्वारा अपने आश्रम में उचित रूप से स्वागत किये जाने और बहुत आराम से बैठने पर, नारद मुनी ने नार परीक्षित को वैदिक ज्यान के सार और वेदों में अंतिम लक्ष्य क्या माना जाता है, के बारे में उनके प्रशनों के उत्तर की जानकारी दी. जीवन का सरवोच लक्ष भगवान के परम व्यक्तित्व के पालोक एक आशीरवाद प्राप्त करना है और इस प्रकार भगवान की प्रेम्माई सेवा में सनलग्न होना है. शिष्य को शुगदेव गोस्वामी और अन्य सभी वैशनवों के पद्चिन्हों पर चलना चाहिए और भगवान क्रिश्न, पून पुरुशोत्तम भगवान, हरी को सम्मानपूर वक्प्रनाम करना चाहिए. वैशनव शिष्य उत्तराधिकार के चार संप्रदाय, अर्थातमाधव संप्रदाय, रामानुच संप्रदाय, विष्णू स्वामी संप्रदाय और निम्बाग संप्रदाय, सभी वैदिक निशकर्षों के अनुसरन में सहमत हैं कि व्यक्ति को भगवान के परम व्यक्तित् इन सबका निशकर्श यह है कि व्यक्ति को श्री कृष्ण को पून पुरुशोत्तम भगवान के रूप में जानना चाहिए। पुरुशोत्तम भगवान क्रिश्ण के निर्देशन में संचालिप की जाती है। जन्म पिता और माता के सयोजन के कारण होता है लेकिन पिता और माता दोनों का अंतिम कारण क्रिश्ण है। इसलिए वे मूल कारण है या सभी कारणों के कारण है जैसा कि ब्रहम सहिता में पुष्टी की गई है। परम भगवान और जीव दोनों भोतिक प्रकृती में प्रवेश करते हैं। सर्वोच भगवान, कृष्ण, अपने पून विस्तारों में से एक कारणोदक्षाय, महा विश्नु, विशाल विश्नु रूप के रूप में प्रकट होते हैं, जो कौसल महासागर में पढ़ा फिर महा विश्नु के उस विशाल रूप से गरभोदक्षाय विश्नु विस्तार करते हैं और हर ब्रमान में प्रवेश करते हैं। उनसे ब्रमा, विश्नु और शिव का विस्तार होता है। विश्नु क्षिरोदक्षाय के रूप में सभी जीवों के हृदय में प्रवेश क पास विभिन प्रजातियों और रूपों में लिया गया एक चोटा सा भौतिक शरीर है और इसी तरह संपून ब्रमांड भगवान के परम व्यक्तित्व का भौतिक शरीर है। इसलिए केवल जब व्यक्तिगत जीव भगवान के परम व्यक्तित्व के प्रती समर्पन करता है तो भौतिक शरीर है। देखता है कि वह कमरे के भीतर मौजूद है लेकिन वास्तव में वह खुद उस शरीर के भीतर नहीं है क्योंकि सोते समय एक आदमी अपने शरीरिक अस्तित्व को भूल जाता है। अन्य लोग देख सकते हैं कि उसका शरीर मौजूद है। इसी प्रकार भगवान की भक्ति सेवा में लगे एक मुक्त व्यक्ति को अन्य लोग भौतिक संसार के ग्रिहस्त करतव्यों में लगे हुए देख सकते हैं। लेकिन चूंकी उसकी चेतना कृष्ण में स्थिर है, वो इस संसार में नहीं रहता है। उसकी व्यस्तताएं भिन हैं, ठीक उसी तरह जैसे सोने वाले व्यक्ति की व्यस्तताएं उसके शारीरिक कारियों से भिन होती हैं। भगवद गीता में इसकी पुष्टी की गई है कि भगवान की पालोकिक प्रेम्माई सेवा में पूरे समय लगा रहने वाला भक्त पहले ही भौतिक प्रकृती के तीन गुनों के प्रभाव को पार कर चुका होता है। जीवन मुक्त समझा जाना चाहिए, अर्थात उसे शरीर या भौतिक संसार के भीतर रहते हुए मुक्त माना जाना चाहिए। इसलिए, निशकर्शिय है कि जो व्यक्ती पूरी तरह से कृष्ण भावनामृत में लगा हुआ है वह मुक्त व्यक्ती है। ऐसे भ्यक्ती का वास्तव में अपने भौतिक शरीर या भौतिक संसार से कोई लेना देना नहीं होता है। जो कृष्ण भावनाम।रित में नहीं हैं वे करमी और ग्यानी कहलाते हैं और वे शारीरिक और मानसिक स्तरों पर मंदराते रहते हैं और इस प्रकार मुगत नहीं होते। इस्थिती को कैवलिय निरस्ट योनी कहा जाता है, लेकिन पालोकिक मंच पर स्थित व्यक्ति जन्म और मृत्यू के दोहराव से मुक्त हो जाता है। के चरण कमलों में आत्मसमर्पन करना चाहिए। इस प्रकार क्रिशन के 87 अध्याय का भक्ति वेदान तात पर ये समाप्त होता है, व्यक्ति गत वेदों द्वारा प्रार्थना।